मुझे उस लम्हे पता चल गया, मगरिब की अजानें हो रही थी कि मेरे वालिद साहब इस दुनिया में नहीं रहे। सिर्फ इतनी बात पे हॉस्पिटल लेके गए, तबीयत ख़राब है। आज भी मैं सोचता हूँ ना, जब उसको मैं उस लम्हे को सोचता हूँ तो मैं सोचता हूँ कर क्या रहा था यार, मुझे तो बैठ के रोना चाहिए था, मैं तो बिल्कुल हेल्पलेस हो जाता। नहीं भाई, मेरी आइडियोलॉजिकली हर किसी से इख्तलाफ है। हाँ, बड़ा ही पहले ही सवाल इतना मुश्किल कर दिया आपने Abbas भाई।
खुश आमदीद। आप देख रहे हैं ViewPoint और मेरा नाम है Abbas. आप इससे पहले भी हमारी इस लाइफ स्टोरी सीरीज में देख चुके हैं कि हम उन तमाम यूट्यूबर्स, तमाम सोशल मीडिया पे काम करने वाले या वो लोग जो अभी इस मीडिया का हिस्सा नहीं बने लेकिन अपने तई इस कौम की, इस मुल्क की तालीम और तरबियत का किसी न किसी सूरत कोई भी काम कर रहे हैं, चाहे उनके नंबर ज़्यादा हो या कम, हम कोशिश करते हैं कि उन्हें पर्दे के पीछे से जान सकें। हम देखते हैं कि वो क्या काम कर रहे हैं, लेकिन बाज़ औक़ात हमें नहीं पता होता कि वो इंसान कैसे हैं। और हमारा ये मानना है कि एक इंसान वही होता है जो ज़िंदगी की कहानी उसे बनाती है। तो आज इस ज़िंदगी की कहानी को समझने के लिए हमने इजाज़त दी है Osama Ali Kalar भाई को। आप इन्हें pakistan intellectual society YouTube channel पे देखते हैं। मैं जब रिसर्च करने के लिए इनका चैनल देख रहा था तो पहले मैंने एक वीडियो देखी, मैंने कहा यार ये थोड़ी मुश्किल है, दूसरी में आसान बात की होगी, फिर उसमें भी मुश्किल बात की, फिर एक और मुश्किल बात की। तो आज हम इन मुश्किलात को हल करने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि ओसामा भाई से उनकी ज़िंदगी समझ सकें। ओसामा खैरियत से हैं?
अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं Abbas भाई कैसे हैं, खैरियत से हैं?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सबसे पहले तो बेहद शुक्रिया आपके वक्त का।
आपका भी भाई शुक्रिया, आप भी वक्त दे रहे हैं।
Thank you.
इंसान के पास बस यही है, वक्त ही सबसे कीमती चीज़ है।
आप सही कह।
और सही है।
ओसामा, सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, आपकी ज़िंदगी को फॉर्मली शुरू करने से पहले अगर आपको एक लफ्ज़ या चंद अल्फाज का ज़ख़ीरा दिया जाए तो आप अपने आप को किस तरह डिफाइन करेंगे?
हाँ, बड़ा ही पहले ही सवाल इतना मुश्किल कर दिया आपने Abbas भाई।
भाई ये मैं उसको एज अ कॉम्प्लीमेंट ले लूं?
आ, और हाँ,
मैं उसको एज अ कॉम्प्लीमेंट ले लूं?
इसको कॉम्प्लीमेंट भी ले लें और मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला भी इसको समझ लें। ठीक है, आप मैं अपने आप को डिफाइन सिर्फ मैं नाव पे कर सकता हूँ, अभी पे। मेरी ज़िंदगी की शुरुआत से लेकर अभी तक जहाँ तक मैंने ज़िंदगी गुजारी है, मैं पहले सबकॉन्शियसली ला लाशऊरी तौर पे नाव में जीता था, अभी मैं जो लम्हा है इसमें जियो, रिग्रेट नहीं रखता था, ये एक लाशऊरी मुझे पता था। इसके बाद मैंने एक बुक पढ़ी, द पावर ऑफ नाउ, और क्या ज़बरदस्त बुक है। और फिर जो मैं चीज़ करता था, जो मेरी ज़िंदगी का हिस्सा थी, अब मैं उसके उसके अवेयर हो गया हूँ उसके बारे में। मुझे पता है कि यार मैं नाव में जीता हूँ। मेरी ज़िंदगी हमेशा से ऐसी ही रही है। और आपने कहा कि अगर लफ्ज़ मुख्तसर लफ्ज़ में तो मैं कहूँगा नाव अभी है, अभी हम बैठे हुए हैं, अभी हम बात कर रहे हैं, अभी ये डिसीजन हुआ है आ, अभी जो बातें होंगी वो अभी ही होंगी। ना माजी पे रिग्रेट रहता है, ना मुस्तकबिल में सोच सोच के आप परेशान होते हैं। इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं कि फ्यूचर प्लानिंग ना करें या माजी से सीखें ना, लेकिन जो डिसीजन मेकिंग की पावर आपको ये नाव पे बिलीव करने वाली चीज़ देती है ना अभी पे, आ, उससे आप बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्टेनियस हो जाते हैं और आपकी लाइफ जो है वो पता नहीं कब कहाँ किस कैसे मोड़ पे किस डिसीजन जो आपने अभी अभी के मौके पे लिया है वो आपको कहाँ पे ले जाए और क्या करवा दे आपसे। तो नाव का लफ्ज़ मैं कहूँगा कि मैं अपने आप को डिफाइन करता हूँ।
और आप अमूमन अपनी किताब अपनी वीडियोस में कुरान की बात करते हैं तो आपकी बात से मुझे कुरान की एक मशहूर आयत है, मैं उसका तर्जुमा इस वक्त मैं सुना सकूंगा, मुझे आयत तो याद नहीं है, कि जन्नत इस तरह की होगी कि लोगों को ना माजी के पछतावे होंगे ना मुस्तकबिल के अंदेशे होंगे। तो ये तो वाकई एक बड़ी स्टेट है जो आपने अचीव कर ली है, ये तो बहुत अच्छी बात।
बिल्कुल ऐसा ही है। माजी क्या सोच सोच के रिग्रेट करना आपको साइकोलॉजिकली तौर पर बहुत ही ज़्यादा रोकता है Abbas भाई, बहुत ही ज़्यादा रोकता है। मैं ये काश मना भी किया गया, आपको पता है हदीस के अल्फाज है, मैं हदीस कोट नहीं कर पाऊंगा अभी, लेकिन आ, मना किया गया कि अगर ऐसा काश मैं ना करता तो ऐसा हो जाता।
जी जी।
तो नाव में जीना बहुत ही मुश्किल है और मैं हर जितने भी आ, लोग आते हैं मुझसे मिलते हैं या बातें करते हैं, अपने मसाइल शेयर करते हैं, मैं उनको हमेशा नाव में जीने का तरीक़ेकार बताता हूँ कि यार आप नाव में अभी में जीना शुरू कर दें, आपकी ज़िंदगी के पचास साठ परसेंट प्रॉब्लम्स एलिमिनेट हो जाएंगे। आप अभी डिसीजन मेकिंग करें ना, आगे क्या हो रहा है, मुझे रेंट देना है घर का, ऑफ टेंशन आगे पाँच दिन के बाद देना है। आप उस पाँच दिनों की टेंशन में, पाँच दिन के बाद वाली आने वाली टेंशन में आप जो अचीव कर सकते हैं उन पाँच दिनों में वो भी आप छोड़ देते हैं। आप अजीब से डिप्रेशन टेंशन के अंदर, मुझे स्कूल के बच्चों की स्कूल की फीस पे करनी है, E T C E T C. और भरोसा यही है ना, अल्लाह पे भरोसा भी यही है ना कि जेब में हम मानते तो सब हैं कि हम अल्लाह पे भरोसा करते हैं, बिल्कुल आ, बड़ा ख़तरनाक वाला भरोसा करते हैं, लेकिन क्या कोई ऐसा बंदा होगा जो वाकई जेब में एक रुपया भी लेके ना निकले और बोले कि यार भरोसा है, क्योंकि वो भूखा उठाता है भूखा सुलाता नहीं है। तो ये ईमान आपका बूस्टअप करता है। <coughs> सॉरी, ये जो नाव वाली चीज़ है ये आपका ईमान बूस्टअप करती है, ये आपको एक ऐसी पावर देती है कि आप हर लम्हे को, एक एक लम्हे को अपने फुलेस्ट पे जी सकते हैं।
जी जी।
तो मैं now the power of now अगर किसी ने नहीं पढ़ी तो वो बुक लाजमी तौर पर पढ़ें, स्पिरिचुअल टाइप की है लेकिन है बड़ी ज़बरदस्त।
हम आगे मजहब पे और किताबों पे ज़रूर बात करेंगे। अभी मकसद ये है कि हम शुरू में आपकी ज़िंदगी समझ सके। तो ओसामा,
ठीक।
आप मुझे, आप हम ये बात कर चुके हैं कि आप कराची से हैं, मेरा ख्याल है ऑफलाइन बात की थी। मुझे वो घर समझाइए कि जिस घर में आप पैदा हुए, घर समझाने से मुराद उसका माहौल कैसा था, वो कराची के किस हिस्से में था।
अच्छा, तो मैं बेसिकली पैदा हुआ था कराची के ओल्ड सिटी एरियाज में, घास मंडी के अंदर। मैं एक साल का हूँगा, पहली सालगिरह, हाँ पहली सालगिरह की पिक्चर्स वहाँ हैं। तो उसके बाद हम शिफ्ट हो गए थोड़ा आगे की साइड, क्योंकि क्वालिटी ऑफ लाइफ जो थी वहाँ पे इतनी नहीं थी, और ज़ाहिर बात है जो मेरी मदर थी, अब उनके यहाँ बेटा आ गया था, तो वो होता है ना पेरेंट्स अब अपने बेटों के बच्चों के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। तो हम वहाँ से मूव हुए और हम बिल्कुल चिड़ियाघर के सामने आ गए गार्डन पे। और वहाँ पे मुझे याद है कि इतनी वहाँ भी इतना अरसा रहे नहीं है, आ, लेकिन जो शऊर के अंदर है वो ये है कि शेर की धाड़ने की आवाज़ रोज़ रात को आती थी और मैं सुनता था। मुझे बड़ा शौक और तजस्सुस होता था कि शेर धाड़ रहा है, क्योंकि चिड़ियाघर बिल्कुल सामने था आपका। और पहले चिड़ियाघर था भी अच्छा, काफ़ी ज़बरदस्त था। तो शेर धाड़ते थे और आ, मेरे आ, मेरे जो पांच थे ना, वो पांच मेरे बड़े स्टेप ब्रदर थे, आप सौतेले भाई कर लें। वालदा ने, वालदा और वालिद साहब की दोनों की सेकंड मैरिज थी, तो आ, वो भी साथ ही थे, साथ ही रहते थे। तो एक भाइयों वाला आप कह लें कि बड़े भाई थे, साथ ही रह रहे हैं तो बड़े भाई थे, और एक उसमें अपब्रिंगिंग हो रही है, मदर उनकी भी स्टडी को फॉलो कर रही हैं, मेरी मेरी भी कर रही हैं। अच्छा, इसमें जो सबसे मज़े की बात जो मैं कहता हूँ कि मैं गिफ्टेड था या अल्लाह की तरफ से वो जो मुझे इनाम मिला था, जिसने आ, मेरे इस पूरे सिनेरियो के अंदर मैं जो आज हूँ उसको बनने में मदद की, वो ये थी कि ना कभी मेरी वालदा की तरफ से, ना कभी मेरे वालिद की तरफ से किसी भी किस्म का प्रेशर स्टडी के हवाले से, डांटने के हवाले से, कभी इस किस्म की चीज़ हमने अपने घर में नहीं देखी। बड़ा चिल माहौल था, ठीक है। और मजहबी तौर पे भी बड़े मॉडरेट किस्म के मुसलमान थे, नमाजें पढ़ो, कभी किसी फ़िरका वारियत की तरफ पुश करने की कोशिश नहीं की गई। वालिद वालिद की तरफ से, वालदा की तरफ से। खिलौने आ रहे हैं, नए नए खिलौने मैं तोड़ रहा हूँ, ठीक है, क्यूरियोसिटी होती है ना। अगर आपने वो थ्री इडियट जब आई तो मेरे जहन में वही था कि वो फ्रिज खोल के बंद नहीं भाई, कभी नहीं, महंगे से महंगा खिलौना आ रहा है हम खोल रहे हैं।
हम्म। जी, जी।
मुझे बचपन से साइंटिस्ट बनने का बड़ा शौक था, और वो जो मोटर की बैटरीज होती है ना, मैं बड़ा फैसिनेट होता था कि उसको सेल पे लगाते थे, वो घूमते थे, उस पर गत्ता लगा के कभी पंखा बना रहे हैं, कभी बस अब रोबोट बनाना है।
जी।
जैसे जैसे बड़े होते गए, मैं नासरा स्कूल में पढ़ा हूँ, वो भी सोल्जर बाजार की साइड है कराची के अंदर, नासरा सेकेंडरी स्कूल।
जी।
तो ये वाली रोक टोक कभी नहीं थी। अच्छा, फिर क्या था कि फिर हम थोड़ा पीछे की साइड शिफ्ट हो गए, फिर हम शू मार्केट के इलाके में आ गए। वहाँ पे एक घर था, अच्छा खासा बड़ा घर था, फ्लैट था हमारा, फ्लैट सिस्टम के अंदर। अब हम जो जो हमारी जिस किस्म की तरबियत हो रही है, ना कभी कुछ पढ़ने से मना किया गया, ना कभी कुछ सीखने से मना किया गया। आ, मैं डिसलेक्सिक हूँ, ठीक है, मैंने इसके ऊपर एक आर्टिकल भी लिखा, और मैं डायग्नोस अभी मुझे पता जब चला है डिसलेक्सिया का, तकरीबन चार पाँच साल पहले मैं एक उनके साथ एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ मैं काम कर रहा था जो स्पेशल एजुकेशन पे जो उन्होंने फोकस किया हुआ था। और जब मैं वहाँ पे काम कर रहा था मुझे एडीएचडी, डिसलेक्सिया और पता चला, तो वहाँ की साइकेट्रिस्ट जो थी, मैंने उनको अपने प्रॉब्लम्स बताए तो उन्होंने मुझे डिसलेक्सिक डायग्नोज किया। और मुझे बचपन से नहीं पता था, ना मुझे पता था ना मेरी वालदा को पता था, इस पर मैंने पूरा आर्टिकल भी लिखा था। तो होता क्या है डिसलेक्सिया के अंदर, मैं छोटी छोटी आपको चीज़ें बताऊं कि मुझे सीधे उल्टे हाथ का एकदम से हमें पता होता है ना ये सीधा हाथ है ये उल्टा हाथ है, मेरे लिए वो परसेप्शन अचानक से डिसीजन मेकिंग में वो मसला आ जाता था, बटन उल्टे सीधे लग रहे हैं, जूते उल्टे सीधे। अब इन सारी चीज़ों के होते हुए, ठीक है, अब एक माँ है एक बच्चा है, मेरे साथ ये मसाइल है, मैं पी को उल्टा लिख रहा हूँ, डी को उल्टा लिख रहा हूँ, बी को उल्टा लिख रहा हूँ, मैं अल्फाज उल्टे लिख रहा हूँ। मेरी अम्मी को नहीं पता कि मेरे साथ मसला क्या है, लेकिन उनको पता है कोई मसला है। अब वो मुझे जो सिखा रही हैं बचपन से, वो सिखा रही हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग। मिसाल के तौर पर भाई जूते दोनों मिला के आप यूं रख दें, अगर बीच में गैप ज़्यादा आ रहा है तो ये इस पाँव उसको आप फिर रिप्लेस कर दें, अगर गैप कम आ रहा है तो अब आपके जूते सही पोजीशन में पड़े हुए हैं, आपका सीधा पाँव यहाँ जाएगा, उल्टा पाँव यहाँ जाएगा। इस तरह बटन लगाने में ऊपर नीचे मसला होता है तो पूरा आप नीचे से शुरू करें, सबसे दो एंड वाले मिलाएं और फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर आए। मतलब आप समझ रहे हैं कि मेरी वालदा मुझे अब बचपन से, क्योंकि मैं डिसलेक्सिक हूँ, उस वक्त तो छोड़ ही दें, आज भी लोगों को पता नहीं, पाकिस्तान में दो करोड़ लोग जो हैं वो डिसलेक्स डिसलेक्सिया के शिकार हैं।
अच्छा।
बॉटम लाइन या आप एक्सट्रीम में चले जाएं, मेरा केस एक्सट्रीम था। तो अब ये जो चीज़ डेवलप हो रही है मेरे अंदर, ठीक है, मेरी वालदा हैं, अपना उनका मदरहुड है, वो बहुत ही परफेक्ट किस्म का वो आ, जो कर सकती हैं, ठीक है, ज़ाहिर बात है कि अवेयरनेस तो है नहीं, तो वो कर रही हैं।
जी।
इस चीज़ ने जो मेरे अंदर एक चीज़ पैदा की वो थी एक्सट्रीम प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। मतलब मैं किसी भी सूरत हाल में, क्योंकि मेरी अम्मी बचपन से मुझे मेरे मसाइल हल करना सिखा रही हैं, तो अब मैं बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का प्रॉब्लम सॉल्वर हो गया। उस घर के अंदर अपब्रिंगिंग हो रही है, बड़ी केयर मिल रही है, क्योंकि इतने सारे अफराद हैं आपके, भाई हैं आपके, दूसरे हैं, मतलब जो भी हैं वो अलग मामलात हैं, लेकिन आपको केयर मिल रही है, आप आपकी हर चीज़ में आपकी तरबियत हो रही है। अच्छा, फिर मैं स्कूल जाने लगा। स्कूल का सीन ये था कि हम आ, मैं कंप्यूटर आया ना जब नया नया, तो क्योंकि मेरे बड़े भाई थे, मैंने उनका जिक्र इसी वजह से किया है, तो उनको भी कभी किसी किस्म की रोक टोक नहीं थी। तो उस वक्त मेरे जो सबसे बड़े भाई थे आ, वो ओरेकल और फॉक्स प्रो सीख रहे थे। उन्होंने लाइफ में इससे कुछ अचीव नहीं किया, मुझे बड़ा दुख है, काश वो सॉफ्टवेयर हाउस खोल लेते तो आज हम ज़बरदस्त किस्म का सॉफ्टवेयर हाउस चला रहे होते। लेकिन उन, उन्होंने एक कंप्यूटर ला के रखा घर के अंदर। और मुझे याद है मैं फोर्थ में था या थर्ड क्लास में था, तो वो मॉडेम से कंप्यूटर कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। उस वक्त तक जब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं फोर्थ या फिफ्थ में कब होऊंगा मैं, नाइन्टीज, नाइन्टी नाइन या नाइन्टी एट का कोई सीन चल रहा होगा, मैं आठ नौ साल का होऊँगा और उस वक्त कंप्यूटर एक बिल्कुल नई चीज़ थे, पाकिस्तान के हाउस होल्ड के अंदर कंप्यूटर्स नहीं थे, लेकिन चूंकि मेरा भाई सीख रहा था ये चीज़ें, तो वो कंप्यूटर का पहला मेरे साथ एक इंट्रोडक्शन हुआ कि यार ये अब कंप्यूटर मशीन आ गई है, कंप्यूटर है, उसमें वो टेलीफोन की लाइन लग रही है, जेरीज के नेट के कार्ड आ रहे हैं, वो टू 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 मॉडेम से कनेक्ट हो रहे हैं।
बिल्कुल।
तो मैंने ये चीज़ बहुत पहले देख ली। अच्छा, फिर हुआ क्या कि मैं मैं बहुत ही ज़्यादा अटेंटिव चाइल्ड था। मेरी ज़िंदगी बिल्कुल मैं स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूँ।
जी जी प्लीज प्लीज नहीं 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 मुझे बिल्कुल ऐसे ही चाहिए।
अगर आपको आप मैं अच्छा मैं डायरेक्शन में थोड़ा आगे, आगे पीछे निकल जाता हूँ तो आप मुझे थोड़ा लाइन में रख दीजिएगा।
जी जी। जी।
तो आ, मैं थर्ड क्लास में हूँ, फोर्थ क्लास में हूँ, मैं बहुत ही ज़्यादा अटेंटिव चाइल्ड हूँ, क्यूरियस चाइल्ड हूँ, मैं सवाल पूछ रहा हूँ, मेरी क्लास टीचर मुझसे बड़ी खुश हैं। फोर्थ क्लास में जाके मैं फेल हो गया।
अच्छा।
ठीक है। अच्छा, फेल होने की वजह वजह क्या थी कि जब वो ज़ाहिर बात है कि वो आ, आपके आ, जो प्रिंसिपल हैं वो बुलाते हैं, तो मेरी मदर गए। अच्छा, मैं फोर्थ क्लास में रिजल्ट अनाउंस हो रहा है, मुझे स्टेज पे बुला के मेरे जो क्लास टीचर हैं वो मोस्ट अटेंटिव चाइल्ड का सर्टिफिकेट दे रहे हैं। और जब मेरी मदर रिपोर्ट कार्ड कलेक्ट करने जाती हैं क्लासरूम में तो पता चलता है कि मैं फेल हुआ हूँ। तो वो हैरान होती हैं। अभी मेरी ज़िंदगी का बड़ा टर्निंग पॉइंट था ना। होता क्या है कि आप फेल हो गए, आपको घर पे डांट पड़ रही है, मार पड़ रही है, क्या हो रहा है, नहीं। हम रिपोर्ट कलेक्ट करके घर पे आए। फिर जो फेल होने वाले बच्चे थे ना, उनके अगले दिन सेपरेट मीटिंग थी प्रिंसिपल्स के साथ। तो हम आए, मैंने बोला यार मैं डर रहा हूँ। मेरे अंदर वो डर मुझे आज भी याद है कि मैं बहुत ही ज़्यादा डर रहा था कि यार अब घर पे जाऊंगा, वालिद साहब से फेंटी लगेगी, अम्मी कुछ मान नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। आ, वालिद साहब ने तो कुछ खैर कहा नहीं और अम्मी ने बहुत ही ज़्यादा मॉरल सपोर्ट किया। अब मैं आ, कि कोई नहीं, हो जाता है, तुम ध्यान दो पढ़ाई का। अच्छा, उस उस ईयर जो फोर्थ का ईयर था उसमें एक जो दूसरा मेरे साथ ट्रेजेडी हुई थी, वो मेरी नानी को ब्रेन ट्यूमर हो गया था और एक पूरा का पूरा घर डिस्टर्ब, हम नानी के घर पे रह रहे हैं। और क्योंकि मैं अपनी नानी से बहुत ज़्यादा क्लोज था, मैं वीक में दो तीन दिन अपनी नानी के घर पे रुकता था और मैं नानी के साथ सोता था। तो वो एक बात भी मेरी, मैं कहता हूँ कि मैं अपनी वालदा को सल्यूट करता हूँ कि आज तक हम मेंटल हेल्थ पे बात कर रहे होते हैं ना कि यार ट्रामा हो गया, बच्चा ट्रामा के अंदर है, ये चीज़ें वो चीज़ें। उस वक्त तो बिल्कुल इस चीज़ की इतनी अवेयरनेस ही नहीं थी, आज भी नहीं, आज भी नहीं जाते लोग साइकेट्रिस्ट के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास। लेकिन मेरी वालदा को पता था कि यार ये इसने लिया है कोई दिमाग पे या कोई बड़ा मसला हुआ है, नानी से बहुत ही ज़्यादा अटैच था, वो उन वो वाले मामलात भी देख रही थी। साथ साथ आ, मुझे बड़ा सपोर्ट मिल रहा है ना कि कोई बात नहीं, कोई नहीं, हो जाता है ज़िंदगी में, ये यही थोड़ी है, ख़त्म थोड़ी हो गई ज़िंदगी, तुम पढ़ोगे दोबारा चलोगे। अब हम गए प्रिंसिपल से मीटिंग करने के लिए, तो प्रिंसिपल बड़ी हैरान हुई कि यार ये तो बड़ा ब्राइट स्टूडेंट चल रहा था, इसको क्या हो गया। तो पेपर्स मंगवाए, जो मेरे एग्जाम एग्जामिनेशन के पेपर थे वो आधे आधे खाली। प्रिंसिपल मुझे पूछ रही है कि तुम्हें ये याद नहीं था?
और मैं कहता हूँ मुझे याद था, वो मेरा ओरल टेस्ट ले रही हैं, वाइवा सारा, मैं सारे सवाल के उस वक्त भी जब प्रिपरेशन करके भी नहीं गया था, मैं जवाबात दे रहा हूँ, तो पूछ रही तुमने लिखा क्यों नहीं? मैंने कहा पता नहीं, दिल नहीं चाह रहा था, बोर हो गया था, क्या करूँ, एक एक घंटे में पेपर दे के मैं बाहर खेलता था। तो उस वक्त वालदा को लगा कि यार कोई इशू है। बहरहाल वो क्लास मैंने रिपीट की, फोर्थ क्लास, और वहाँ से फिर मैं एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल केयर के अंदर आ गया। मेरी कॉपीज़ चेक हो रही हैं, मेरे काम चेक हो रहे हैं घर के अंदर, ट्यूशन्स लगा दी गई और मतलब बहुत ही ज़्यादा केयर होना शुरू हो गई। तो मैं कुछ करते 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 मैं आगे पढ़ता गया। और सारी बेसिकली कहानी का मकसद ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो आज मैं जो भी हूँ ना, वो सिर्फ उसके पीछे जो एक वजह है कि मेरे घर से कोई ऐसा प्रेशर नहीं था यार तुझे कोई आलिम फाजिल बनकर दुनिया बदल लेनी है। अच्छा, हम बाई कास्ट मेमन हूँ, तो खैर है कुछ नहीं करेगा तो कारोबार कर ही लेगा, कुछ भी नहीं कर सकेगा तो कहीं पथारा लगा के रोड पे कपड़े बेच लेगा, अपने <laughs> बीवी बच्चों को पाल लेगा।
हम्म।
ये वाला कॉन्सेप्ट होता है कारोबार के हवाले से हमारे मेमनों के अंदर। तो मैं पहुंचा एट क्लास के अंदर, आ, वहाँ पे एट क्लास तक चले गए हम। अब एट क्लास के पेपर दिए, अब ग्रुप चुनना है, क्या करना है आपको लाइफ के अंदर। कोई कंसल्टेंसी नहीं, कोई फ्यूचर प्लानिंग नहीं। बचपन की एक ख्वाहिश थी कि बड़ा होकर साइंटिस्ट बनना है, ये वाली मशीन ऐसे बनाऊंगा वैसे बनाऊंगा। ज़ाहिर बात है कि जब आपके पास कुछ भी नहीं होता तो बस एक ऑटोमेटिक डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट आपको ग्रुप मिलता है कॉमर्स का। हम भी चले गए कॉमर्स के अंदर नाइन्थ क्लास में, और नाइन्थ क्लास में भी ऐसे ही चल रहा था, एवरेज एवरेज ही चल रहा था मेरा। लेकिन जहाँ पे बोर्ड के पेपर होते हैं नाइन के, और मैं सेवेंटी परसेंट से अबव स्कोर करता हूँ। अच्छा, उससे पहले एक वाकया होता है एट क्लास का, जो मेरी ज़िंदगी का एक और टर्निंग पॉइंट है। मेरे घर में अब कंप्यूटर आ चुका है, ठीक है। मेरे मुझे एक ट्यूटर पढ़ाने आते थे सर खुर्शीद। देखें, आपको लाइफ में बहुत सारे मेंटोर मिलते हैं और मेरी ज़िंदगी इन्हीं मेंटोर्स के इर्द गिर्द रही है। तो सर खुर्शीद आते थे, he was self made man, वो खुद ही जो बने थे बने थे। वो किसी फैक्ट्री के अंदर एज अ अकाउंटेंट थे और उन्होंने फॉक्स प्रो ओरेकल के अंदर अपने उस फैक्ट्री के लिए जो कॉटन इंडस्ट्री से वाबस्ता थी मेरे ख्याल से, उन्होंने खुद एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया था, ठीक है। तो जब वो आए आ, हमें पढ़ाने, फोर्थ क्लास से पढ़ा रहे थे, बड़े स्ट्रिक्ट किस्म के थे लेकिन पढ़ा रहे थे और बड़े दिल से पढ़ाते थे वो, फीस भी बड़ी हाई लेते थे सर खुर्शीद। तो five six six fourth class के अंदर मैं था, फाइव के अंदर गया, हाँ, सिक्स के अंदर गया ना तो अब होता ये है कि आप एक घर के अंदर रह रहे हैं, भाइयों की शादियां हो रही हैं, वो सेपरेट हो रहे हैं, एक पूरा निज़ाम चल रहा है, तो वो कंप्यूटर हमारे घर से चला गया। मेरी अम्मी ने मेरे लिए एक कंप्यूटर परचेज किया पेंटियम थ्री, और वो भी सर खुर्शीद के कहने पे कि यार आ, वो अवेयर कर रहे थे जब हम सिक्स सेवन में थे कि बच्चों के लिए कंप्यूटर बहुत लाजमी चीज़ है और आगे आने वाली टेक्नोलॉजी इसकी है। अब वालदा हैं वो हर चीज़ करने को तैयार होती हैं, तो उन्होंने एक कंप्यूटर परचेज किया, बत्तीस हज़ार रुपये का हमने लिया था पेंटियम थ्री, महंगा लिया था उस वक्त के हिसाब से भी, लेकिन वो ले लिया। तो जब वो कंप्यूटर आ रहा है, वो हमसे ज़्यादा खुश जो हैं वो हमारे ट्यूटर हैं, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड है कि चलो अब मैं उनको एक उनको एक होता है ना, एक बंदा होता है उसको सिखाने की चाह होती है कि मैं कुछ सिखाऊं, उनको वो सिखाने की चाह थी। वो खुद क्योंकि सेल्फ मेड थे, वो सम, वो उस वक्त भी समझते थे कि एजुकेशन सिस्टम जो है वो पाकिस्तान का फारिग है, ऐसे में बच्चों का कुछ भी नहीं बन पाएगा। तो वो जब वो पहला कंप्यूटर आता है और वो कंप्यूटर तो यूजेज तो चल रही थी हमारी, मैं फ्लैश पे भी इससे पहले मैं काम करता रहा था, वो भी एक चाह देख रहे हैं कि इस बच्चे के अंदर चाह है, उसके भाई का, बड़े भाई का कंप्यूटर था जो छः महीने से नहीं है, लेकिन उस पर वो फ्लैश पे भी काम करता था, एनिमेशंस में छोटा एक गोल दायरा बना के एमोजी टाइप का उसमें आके ब्लिंक करता था जब मेरा भाई काम करता था। तो अब हमारे घर पे मेरा पर्सनल कंप्यूटर आ गया, सिक्स या सेवन क्लास में होऊंगा मैं। तो सर खुर्शीद आते हैं और नॉर्मल पढ़ाई चल रही है स्कूल की, जो चल रही है वो चल रही है, और फिर बोलते हैं आओ मैं तुम्हें अब कंप्यूटर सिखाता हूँ, कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं, कुछ नहीं, उनको एक सिखाने की चाह और मुझे सीखने की चाह है। तो वो नोटपैड खोलते हैं, नोटपैड जो आपके है ना, और उस पर कुछ कोड लिखते हैं एच टी एम एल।
हम्म, हम्म,
वो पहला कोड था जो मैंने लिखा, और वो मुझे बताते हैं कि बेटा वेबसाइट जो बनती है ना वो इस कोड पे बनती है, और ये नई लैंग्वेज है एच टी एम एल जिस पे वेबसाइट आजकल बन रही हैं। अच्छा, उस वक्त जो हमारी वेबसाइट थी वो फन मज़ा डॉट कॉम थी, अपनी I S P dot com थी। अच्छा, मैं थोड़ा क्योंकि मैं बड़ा इंटरनेट से वाबस्ता था, मुझे पता था, तो मैंने पहले अपना अकाउंट बनाया, पता नहीं क्यों लड़की के नाम से मैंने अपनी ईमेल की आईडी बनाई थी, पता नहीं क्यों, <laughs> सही है, सोनी अंडरस्कोर परी। आ, क्या पता मैं कैट, मुझे पता था कि यार मेरे बहुत सारे जो दोस्त हैं वो अभी इंटरनेट इस्तेमाल नहीं कर रहे, और एम आई आर सी पे अकाउंट था, मैं बेब्लेड देखता था उस वक्त, तो मेरा पहला जो निक था वो ब्लैक ड्रेंजर था, सही है।
हम्म,
और आ, मैंने वो M I R C chat install की, ये मेरे दूसरे बड़े भाई ने बताया था क्योंकि वो कैफ़े जाता था, तो वो इंटरनेट लग गया एम आई आर सी की, हमने वहाँ पे बातें शातें शुरू करना किया। और मेरा पहला एक्सपोजर जो इंटरनेट के अंदर था ना, वो टोटल बाहर की कम्युनिटी के साथ, गोरा कम्युनिटी के साथ पहला एक्सपोजर कि मैं अब अपने तीए पे इंटरनेट इस्तेमाल कर रहा हूँ और गोरों से बात कर रहा हूँ एम आई आर सी के ऊपर। और एक बड़ा हब था, उसमें मुख्तलिफ चीज़ें एम आई आर सी के अंदर मुख्तलिफ कोडिंग्स होती थी, आ, आप थोड़ी मस्ती मजाक चल रही होती थी। अब मैं एम आई आर सी हूँ, मेरे जो सर हैं, जो ट्यूटर हैं, वो मुझे एच टी एम एल सिखा रहे हैं। अब मेरी ज़िंदगी कंप्यूटर के इर्द गिर्द होना शुरू हो गई। अच्छा मैं दो हज़ार दो हज़ार चार, दो हज़ार चार या दो हज़ार तीन की बात है, जब मेरे पास कंप्यूटर आया। मैं गूगल पे, उन्होंने मुझे एक चीज़ सिखाई ना एच टी एम एल के कोड के अलावा। उन्होंने कहा कि बेटा राइट क्लिक करोगे, किसी भी वेबसाइट पे उसके व्यू सोर्स पे जाओगे तो ये सारे कोड्स जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ और इससे भी जो एडवांस कोड हैं वो सारे आ जाएंगे। आ, मैंने वहाँ पे लोकल डायरेक्टरी वगैरह का फ़र्क सीखा और मैंने एक, मेरे अंदर एक जद्दोजहद थी, एक क्यूरियोसिटी थी, मैंने एक वेबसाइट बनानी, अब बनानी है मैंने वेबसाइट, और मैं मुख्तलिफ इमेज डाल रहा हूँ, ये चीज़ें कर रहा हूँ। फ़न मज़ा डॉट कॉम है, उसका मैं व्यू सोर्स कॉपी कर रहा हूँ अपने पास लोकल में और उसके अंदर मुख्तलिफ एडिट कर रहा हूँ।
हम्म।
बेसिकली बनी बनाई चीज़ को अब मैं एडिट करना मैंने शुरू कर दिया। और साथ साथ मैं उम्मत अखबार में उस वक्त ना बड़े उर्दू के अंदर आर्टिकल्स आते थे और हैकर वाले आर्टिकल्स आते थे। हैकर मतलब क्या पर्सनैलिटी है, अगर कोई बंदा हैकर बनता है ना तो मतलब दुनिया, आज भी लोग यही समझते हैं, लेकिन आपके पीछे दुनिया ना मतलब वो पूरा का पूरा जो एक सिनेरियो चल रहा है वो मुझे अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है कि यार ये करना है।
हम्म।
मैं फोर्थ क्लास में मुझे एक लड़की पसंद थी, ठीक है, स्कूल के अंदर फोर्थ क्लास जब
अब ये इंटरेस्टिंग हो रहा है।
तो आ, हम मैं पता नहीं क्यों मैंने आज तक कभी, मैं उसके साथ बैठता था, हमारी बातें चल रही हैं, मैंने कभी कुछ बोला नहीं, मैं दूसरों को बताता था कि यार मुझे अच्छी लगती है। तो एट क्लास में पहुंचे हम, जून जुलाई की छुट्टियां चली। अच्छा हमारे यहाँ ये होता है कि जून जुलाई की छुट्टी में भी बच्चे अपने वालिद साहब के साथ दुकान पे चले जाते हैं। तो मैं उनके साथ दुकान पे था, जाता था। एक दिन अच्छा मोबाइल अब आ गए थे ना, अब मोबाइल का दौर आना शुरू हो गया था, बच्चों के पास मोबाइल आना शुरू हो गया था। तो मेरे दोस्त का एसएमएस आता है और वो एक आईडी, दो आईडीज होती हैं, एक याहू की और एक एमएसएन की, और वो बोलता है कि ये उसकी आईडी है। अब मैं तो, मैंने इंटरनेट शुरू ही कैट फिशिंग से किया है, ठीक है, तो मैं बड़ा स्पेक्टिकल हो गया ना कि यार ये तो मुझे लगता है ये मुझे बेवकूफ़ बनाएगा। अच्छा वो मेरा बड़ा गहरा दोस्त है, ठीक है, अब तो वो पंजाब शिफ्ट हो गया, गांव चला गया अपने, लेकिन वो ए, ए, कुछ चंद दोस्त होते हैं ना, तो मेरी जो गैदरिंग थी, मैं हमेशा से दोस्त बड़े कम रखता हूँ अपने, मैं अपना सर्कल बड़ा कम रखता हूँ, क्योंकि जिससे इंटेलेक्चुअली तौर पे आप बातें कर सकते हैं तो वही आ, मेरे नज़दीक वो अब दे रहा है।
हम्म।
मैंने कहा यार ये मुझे कैटफिश करेगा जून जुलाई की छुट्टियों में, क्योंकि इसको पता है कि मैं कंफर्मेशन तो कर नहीं पाऊंगा किसी चीज़ की। तो अब मैं ठीक है ऐड कर लिया हमने, ऐड किया। अब शुरू में मैंने अपनी लड़की वाली आईडी सेट किया, ठीक है, Soni underscore Pari at Hotmail dot com. अच्छा उसके पीछे शायद मैंने आईडी बनाई भी इसी वजह से थी वो वाली एमएसएन की, पता नहीं, हाँ शायद कि यार ये जो लड़की है उसके पास ये रिक्वेस्ट जाएगी तो वो एक्सेप्ट कर लेगी कि किसी लड़की, क्योंकि इंटरनेट अब नया नया आ रहा है ना, अब नया इंटरनेट है हर किसी के पास, अब लोगों को इंटरनेट यूज करना है, उनको नहीं पता।
हम्म।
खानदान में सिर्फ जो ये वाली जनरेशन है, जनरेशन जी चल रही है, ये लोग अपनी आइडिया इस वक्त बना रहे हैं एमएसएन पे और ये एक दूसरे से कनेक्ट हो रहे हैं। तो मैंने कर लिया, मैंने कहा वो एक्सेप्ट हो जाएगी, मेरे नाम से जाएगी तो शायद एक्सेप्ट ना करे, बहरहाल एक्सेप्ट कर लिया। अब बातचीत चल रही है ना, बड़ी मोहब्बत, मैं बिल्कुल लड़की बन के बात कर रहा हूँ। <laughs> ठीक है, बात तो कर रही है ना, खैर हो गई। अब चीज़ें चल रही हैं उसमें, फिर जून जुलाई की छुट्टियां चल रही हैं, मैं बता देता हूँ कि भाई मैं लड़का हूँ, और वहाँ से ठक करके ब्लॉक हो जाता हूँ मैं ना, अपना नाम बताता हूँ। बड़ा ऑफेंड हो गया मैं तो यार, इतनी पुरानी चार साल की मोहब्बत हो गई, एट क्लास के पेपर दे के अभी फारिग हुए हैं, नाइन्थ में जाना है, पाँच साल होने को आए, एवं ही ब्लॉक कर दिया। आ, अब वो क्यूरियोसिटी है, क्योंकि अब मैं एच टी एम एल की कोडिंग जानता हूँ, मुझे एस क्यू एल का पता है। उस वक्त बड़ा बड़ा ही आ, सिस्टम भी वीक होते थे, और मेरी लाइफ की ट्रेजिडी समझ लें या खुशकिस्मती समझ लें, मैंने टिक के कोई एक काम नहीं किया। आपने पूछा था ना, तो वो मैंने टिक के, मेरे दिमाग में आया कि यार चलो, मैंने लिखा गूगल पे 2005 की बात है, how to hack Hotmail. अब मैं पढ़े जा रहा हूँ, आर्टिकल्स पढ़ रहा हूँ, मुख्तलिफ फॉरम्स के ऊपर जा रहा हूँ, <laughs> लाइब्रेरी डॉट टू या डॉट कॉम एक वेबसाइट थी, उसके ऊपर जा रहा हूँ, मैं मुख्तलिफ तरीके सीख रहा हूँ ना, बैक डोर्स क्या होते हैं, ट्रोजन्स क्या होते हैं, करते करते पता नहीं how I stumble upon the website, और वहाँ पे वो वेबसाइट उस फॉरम के अंदर वो बता रहे हैं कि हॉटमेल के पेज पे जो सिक्योरिटी क्वेश्चन आंसर्स का जो पेज है उसके ऊपर एसक्यूएल इंजेक्शन है, और वो अभी तक पैच नहीं हुआ हुआ, क्योंकि सिक्योरिटी के लेवल उस वक्त इन वेबसाइट्स का ऐसा नहीं था ना, इतने सारे हैकर्स मुहैया थे, लोगों को पता ही नहीं। अब मेरे लिए एक मुझे नया पता चला एसक्यूएल इंजेक्शन, और वो मैंने जो स्क्रिप्ट थी, जो उन्होंने क्यूरी थी, वो क्यूरी मैंने पूरी सेव की। अब मैं पूरी रात लगा हुआ हूँ क्योंकि मेरी छुट्टियां चल रही हैं, मेरे पास कोई और काम नहीं है, मैं एसक्यूएल इंजेक्शन ढूंढ रहा हूँ कि होता क्या है, किस तरह काम करता है। और अगले दिन तक मैंने उसमें थ्योरी थ्योरेटिकली तौर पर मास्टर्स कर लिया, मुझे पता है। अब प्रैक्टिकल का वक्त आया, आईडी लगाई उनकी, हमने एसक्यूएल इंजेक्शन इंजेक्ट किया, आ, उसने मुझे एक्सेस दे दिया, पासवर्ड चेंज किया, मैं उस लड़की की आईडी के अंदर <laughs> हॉटमेल के अंदर मैसेंजर लगा रहा हूँ, मल्टी मैसेंजर है। अब मैंने खोला, आ, मैं उससे पहले ना बड़ा ही अपने आप तक रहने वाला स्टूडेंट था इस किस्म का।
हम्म, हम्म,
अब वो खोला तो जितनी स्कूल की लड़कियां थी जो इंटरनेट यूज कर रही थी वो सारी की सारी उसकी आईडी के अंदर। ठीक है भाई, अब हम सबको बता रहे हैं आईडी हैक कर ली, हैकर उम्मत अखबार वाले हैकर बन गए हम, जो उम्मत अखबार में हैकर्स की स्टोरीज आती थी, ये हैक कर ली, एफबीआई हैक कर ली। बस अब तो हमने सोचा कि भाई दुनिया जो है ना वो कदमों के नीचे आ गई, क्योंकि हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वो जो पाकिस्तान के अंदर इमर्ज हो रही है, हमने किसी की आईडी हैक कर ली। अब सब ना उसकी बहन ऑनलाइन आ गई, और मतलब एक स्टेटस मिल जाता है आपको, स्टेटस सिंबल बन गया, आपके पास पावर है, आप वो काम कर रहे हो कि जिसकी एबीसी लोगों को पता है और आप जेड वाले काम कर रहे हो। आप मतलब फिर क्या, फिर सारी स्कूल की लड़कियां मेरे पास लड़कों के मैसेज आ रहे हैं, फ्रेंड रिक्वेस्ट आ रही हैं, लोग फ्रेंड रिक्वेस्ट तो नहीं, वो एड रिक्वेस्ट आ रही हैं मैसेंजर के अंदर के उसामा के पास उसकी उसकी भी आईडी पता है, इसकी भी आईडी, सबको सबकी आईडी उसामा को अब पता है।
हम्म।
एकदम से आप पॉपुलर हो जाते हैं स्कूल के अंदर।
नाइन्थ क्लास के अंदर जाता हूँ और जून जुलाई की छुट्टियाँ ख़त्म होती हैं, मुझे नहीं पता ग्रुप क्या है, मैंने, मुझे परवाह ही नहीं है अब मेरी लाइफ की ना कि खैर है जो भी है। कोई लोग बोलते हैं कि स्कूल जाना है, साइंस ग्रुप, वो डिस्कशन चल रही है, मैं डिस्कशन से दूर हूँ। मैं बोलता हूँ कि यार अब क्या करना है ये करके ना। बहरहाल हम जाते हैं बाय डिफ़ॉल्ट कॉमर्स के अंदर जाते हैं। अच्छा, मुझे कोई बाय फेस, अब पूरा स्कूल जानता है मेरा नाम, लेकिन बाय फेस नहीं जानता। तो होता क्या है कि आप जब ग्रुप्स नाइन और मैट्रिक के अंदर जाते हैं तो क्लास बड़ी शफल हो जाती है ना, नए स्टूडेंट्स आते हैं, कुछ आपके पुराने दोस्त वहाँ चले जाते हैं जानने वाले। बोर्ड पे मेरा जो दोस्त था उसने मेरा नाम लिख दिया, उसके आगे ब्रैकेट में हैकर लिख दिया, पूरी की पूरी क्लास घूम के, क्योंकि वो टीचर गई थी कि बेटा खड़े हो जाओ, बोर्ड पे नाम लिखो जो शोर करता है, और मेरा नाम लिख दिया, उसके आगे ब्रैकेट में हैकर लिख दिया, पूरी की पूरी क्लास जो चेम हो गई हैं शुरू हो गई और मेरी तरफ मुतवज्जा। <coughs> तो वो एक पावर फील की कि यार जो पावर है वो टेक्नोलॉजी के अंदर ही है, टेक्नोलॉजिकली तौर पर एडवांस होना है। इस दौरान मैंने वेबसाइट बना ली, मैट्रिक के अंदर हम जा रहे हैं। अच्छा, मैं बड़ा स्कूल के अंदर पॉपुलर चल रहा हूँ ना, स्कूल की कंप्यूटर क्विज के अंदर नाम आ रहे हैं। अब जब कॉमर्स में आप मैट्रिक के अंदर जाते हैं, वहाँ आपको ऑप्शन मिलता है, आ, मेरे ख्याल से वो एक कमर्शियल होता है, I don't know, याद नहीं है मुझे, लेकिन एक कंप्यूटर होता है। दो सब्जेक्ट में से आपको एक चूज़ करने होते हैं। तो मैं कंप्यूटर चूज़ करता हूँ और जो नाइन के साइंस, कंप्यूटर साइंस वाले बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं, वो टेन में कॉमर्स में आपको वो computer as a optional class पढ़ाएंगे। तो मैं बहुत ही अचीव कर चुका हूँ टेक्नोलॉजिकली तौर पर, आगे बढ़ चुका हूँ मैं, ठीक है। मैं पहली क्लास के अंदर जाता हूँ, जो हमें पत, मुझे याद है कि जब वो कंप्यूटर से इंट्रोडक्शन करा रहे थे फाइव या सिक्स क्लास के अंदर, वो जी डब्ल्यू बेसिक पढ़ा रहे थे।
जी।
तो हम मैट्रिक के अंदर जाते हैं तो वो फिर वही जी डब्ल्यू बेसिक पढ़ा रहे हैं, मुझे लगता है शायद आज भी वही पढ़ा रहे हैं। <laughs> तो ten C L S twenty four A is equal to one two ten, मैंने कहा यार ये क्या है, हम तो एच टी एम एल पे कोडिंग कर रहे हैं, ये क्या। बहरहाल जो कंप्यूटर क्लासेस होती थी ना वो मैं यूं ख़त्म करता था। अब मैं बैठा हुआ हूँ, मेरे पास कोई करने के काम नहीं है, प्रैक्टिकल कर रहे हैं और कंप्यूटर के ऊपर ही काम सारा हो रहा है। अब मैं वो फ्लॉपी पढ़ा रहे हैं और मैं एस क्यू एल इंजेक्शन ढूंढ रहा हूँ। वो हार्ड ड्राइव उस वक्त दो हज़ार सात की बात है, ये दो हज़ार सात का अब चल रहा है। एक दिन फ्री पीरियड में मैं बैठा होता हूँ और अच्छा मैं अब इंटरनेट गाय हो गया हूँ ना, मैं इंटरनेट से हर इंफॉर्मेशन सर्च करता हूँ और क्लास में सबसे आगे बैठा हुआ हूँ, bright student, again bright student हो गया हूँ। अच्छा, इसमें क्या होता है कि नाइन के प्रीलिम्स होते हैं, मैं एक, एक जो पार्ट भूल गया, नाइन के प्रीलिम्स होते हैं और मैं फिर एवरेज टेस्ट देता हूँ और एज अ एवरेज स्टूडेंट मैं पास होता हूँ। लेकिन जब नाइन के बोर्ड के पेपर होते हैं तो मैं उसमें सेवेंटी परसेंट प्लस स्कोर करता हूँ। मेरे लिए अपने लिए बड़ी ये हैरानी की बात होती है कि यार ये क्या हुआ है, स्कूल में तो कोई बी ग्रेड आ रहा है, मुश्किल से सी ग्रेड आ रहा है, धक्का पास हो रहे हैं, बोर्ड में क्यों इतना स्कोर कर लिया। अब बोर्ड के पेपर्स में होता क्या है कि स्कूल वाले स्ट्रिक्ट टू द सिलेबस होते हैं और जब आप बोर्ड के पेपर में जाते हैं तो आप अपनी क्रिएटिविटी से जवाब लिख रहे होते हैं। तो मेरे दिमाग में यही था, मुझे किसी ने बता दिया था कि यार तुम्हें बस पेपर भरने, तो हम शायर शायर शेर में कहता है तो हम बड़ी बड़ी तशरीहें लिखते थे। अब मुझे पता है वो मुझसे अगर साइंस का कोई सवाल आ रहा है तो मुझे, मैं रिसर्च कर रहा हूँ अपनी और मैं स्कूल के सिलेबस को छोड़ के अपने जवाब दे रहा हूँ।
तो स्कूल के सिलेबस में वो हम रट्टा लगा के जा रहे होते तो मैंने कहा यार ज़िंदगी ऐसे गुजरनी चाहिए। अब मैं ए सेवेंटी प्लस परसेंटेज आ रही है मैट्रिक में, मैं मेरे ग्रेड ए ए ग्रेड बना था मेरा। <coughs> सॉरी, अच्छा ग्रेड बना था। बहरहाल मैट्रिक में जाते हैं, एक दिन फ्री पीरियड में मैं अपनी कंप्यूटर की क्लास में बैठा हूँ और फ्री पीरियड है, ठीक है, कोई काम नहीं है, सिलेबस ख़त्म हो गया, एंड चल रहा है, तैयारियाँ हो रही हैं। नहीं, इससे पहले इससे पहले एक फ्री, हाँ ये फ्री पीरियड आता है तो मैं वेबसाइट अपनी बना चुका हूँ, ठीक है, फुल मस्ती डॉट टू या डॉट कॉम, उसमें जावा स्क्रिप्ट के लव कैलकुलेटर भी लगाए हुए हैं, गाने भी लिंक डाउनलोड के दिए हुए हैं एम पी थ्री के। उस वक्त इतना इतनी रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी ना आपकी वेबसाइट, अब तो बहुत ज़्यादा आ गई हैं। <clears throat> तो जो कंप्यूटर क्लास की हेड हैं, <coughs> सॉरी यार, जो कंप्यूटर क्लास की हेड हैं उनके कज़न उनके कज़न आए हुए होते हैं बाहर से, यूएस से, और साल का बीच चल रहा है मेरे ख्याल से, हाँ दो हज़ार साल सात के साल का बीच चल रहा है। वो मुझे आके कहते हैं, वो देखते हैं मैं वेबसाइट खोल के बैठा हूँ, क्योंकि मुझे अब पता है कि कंप्यूटर इंटरनेट किसी कंप्यूटर क्लास में किसी सिस्टम पे इंटरनेट कैसे चलाना है, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है मैं टेक्निकल बंदा हूँ, मैं वहाँ पे अनब्लॉक आईपी अनब्लॉक करके मैं खोल लेता हूँ, और मुझे पता है। इससे पहले क्योंकि मैं घर पे बैठ के सारे काम कर रहा हूँ ना, मैं अपने सर्वर जो है, सर्वर जो होते हैं शेयरिंग होते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क आपका जो बना हुआ होता था पहले केबल नेट का, तो उसमें मैं अपनी एक शेयरिंग बनाता था, उसमें मैं बैकडोर वाली इन्फेक्टेड फाइल रखता था, और मैं अपने जो नेटवर्क जितने भी आसपास के घर होते थे उनके सबके कंप्यूटर पे स्पाई करता था ना। एक बड़ा मजा आता था, करना कराना कुछ नहीं होता था, हम स्पाई कर रहे हैं खामा का एक पावर आपको मिल रही है। मुझे पता चला केबल नेट वाला जो रिजवान लड़का है उसका चक्कर फला घर के अंदर किसी लड़की के साथ चल रहा है, क्योंकि वो चैट कर रहा है ना, और मैं बता रहा हूँ मेरे पास मेरे पास इंफॉर्मेशन की पावर आ गई है ना।
आप तो खतर आप तो खतरनाक आदमी हैं।
तो वो रिजवान आता है, रिजवान के साथ वाला दोस्त जो आता है, मैं उसको बोलता हूँ कि यार वो मुझे पता है उसके साथ चक्कर चल रहा है, मैं उसके भाई को बता दूंगा, मतलब आप पावर इमेजिन करें ना। तो मेरा नेट भी काट देते हैं वो बाहर। फिर मैं <laughs> फिर मैं दूसरी सर्विस लेता हूँ इंटरनेट की करीबी। तो अब मैं कंप्यूटर क्लास में बैठा हूँ, मुझे पता है कि इंटरनेट कैसे चलाना है, तो वो जो ब्लॉकेज होती है वो क्योंकि उन्होंने एक आईपी सेट की हुई होती है, वो आईपी ऑटोमेटिकली कर लें तो खुद इंटर, इतनी खास सिक्योरिटी नहीं है। मैं फ्री पीरियड में बैठा हूँ तो मुझे सबको पता है कि मैं इंटरनेट चला रहा हूँ, और अब अब क्या हो रहा है, कंप्यूटर जो टीचर्स हैं वो भी बॉदर नहीं कर रहे कि वो मुझ पर रिस्ट्रिक्शंस लगाएं, क्योंकि मैं जो इंटर स्कूल चैंपियनशिप्स हो रही हैं उसके अंदर मैं कंप्यूटर क्लास में, मतलब कंप्यूटर का एक बहुत ही ज़्यादा ब्राइट स्टूडेंट हूँ। वो आते हैं बाहर से, वो बोलते हैं ये ये तुम क्या कर रहे हो? मैं एच टी एम एल पे कोडिंग, मैंने कहा सर वेबसाइट बनाई है मैंने। अच्छा दिखाओ। अब वो मुझे वेबसाइट में उनको दिखाता हूँ, बोलते हैं यार ज़बरदस्त, तुम्हें पता है तुम इससे पैसे कमा सकते हो।
मैंने नहीं। <laughs> तो मैंने बेटा गूगल का प्रोग्राम है, क्योंकि वो बाहर से आए हुए हैं और वो हैं भी कंप्यूटर फील्ड से रिलेटेड बंदे। बेटा गूगल का प्रोग्राम है एडसेंस का, वो तुम्हें ऐड लगाएगा तुम्हारी वेबसाइट पर, तुम पैसे कमा सकते हो। बोला सही है, मुझे नए नया उन्होंने डायरेक्शन दे दिया, वेबसाइट बना के रख दी, खानदान में वेबसाइट हर किसी को भेज रहा हूँ, मुख्तलिफ नाम लिख के लव कैलकुलेटर शेलकुलेटर वाले काम कर रहा हूँ। अब मुझे पता है कि मैं पैसे भी कमा सकता हूँ। तो फिर मैंने गूगल एडसेंस के प्रोग्राम में एनरोल किया और अपनी वेबसाइट पे मैंने एड्स लगाए। और पहले मेरे मेरे जो मेरे ख्याल से पहले जो आ, मुझे चेक मौसूल हुआ था गूगल की तरफ से, वो तीन सौ डॉलर का था 2007 के एंड में ही।
हाँ, सही।
और मेरे ख्याल से वो पाकिस्तानी उस वक्त पाकिस्तानी दस बारह हज़ार रुपये बन रहे थे। अच्छा फिर क्या होता है, एक और फ्री पीरियड में मैं बैठा हुआ हूँ तो मेरी कंप्यूटर की टीचर आती है मेरे पास और बोलती हैं क्या कर रहे हो? मैंने कहा मैं एच टी एम एल पे वेबसाइट बना रहा हूँ। तो वो कहती है मुझे भी सिखाओ, कंप्यूटर टीचर। तो वहाँ पे एक लाइफ में चेंजिंग पॉइंट है कि यार ये कर क्या रहे हैं स्कूल वाले, ठीक है, मतलब मेरी कंप्यूटर टीचर मुझे बोलती है कि कंप्यूटर मुझे सिखाओ। तो वहाँ पे एक डिसीजन आता है दिमाग में कि यार आगे नहीं पढ़ना, आगे नहीं पढ़ना। अब फैमिली है, मैं मैट्रिक करता हूँ, फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेता हूँ। फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेके मैं थोड़ा पॉलिटिकल रिबेलियस टाइप का बंदा हूँ, तो मैं जाता हूँ S M art college Burns road. अब मैं फर्स्ट ईयर का एडमिशन ले लिया। अब हम पहले दिन ही जाते हैं ना तो वहाँ पे जमीयत वाले कैंप लगा के <laughs> खड़े बैठे हुए होते हैं। यार मैंने कहा ये वाली तो जिंदगी देखी नहीं है। अब क्यूरियोसिटी है ना, हर चीज़ चेक करनी है। दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो मेरी पहुंच में हो और मैंने उसको ट्राई ना किया हो। मैंने कहा यार ये भी करना है। अब हम वालिद साहब गए पहले दिन और वो बता रहे हैं बेटा सियासत में नहीं पढ़ना, ये मसले हैं वो मसले हैं। ठीक है ठीक है यार। एक दिन दो दिन वालिद साहब के साथ गए, तीसरे दिन गए तो भाई हम उसामा से उसामा भाई बन गए, वो सबको भाई बोलते हैं। अब हम जमीयत के कैंप के साथ खड़े हुए हैं फुल। अच्छा ये वाली जिंदगी भी होती है, ऐसा भी होता है कॉलेज के अंदर नई डिस्कवरी हो रही है कि अच्छा ओ हो नाजिम साहब, नाजिम साहब खाना भी खिला रहे हैं, मजे आ रहे हैं, मतलब माहौल ही अलग है। तो जमीयत के साथ एफिलिएशन रही फर्स्ट ईयर के अंदर। और मैं मैं ना मैं मेरा मसला ये है कि मैं बहुत ही ज़्यादा ना स्पीड में नेटवर्किंग एक मेरे अंदर एक पावर थी, नेटवर्क्स बनाना, लोगों के साथ बात करना। तो हम जा रहे हैं, अब आए फॉर्म भरने भाई, अब अब ऑफिशियल करना है। पहले तो रफ़ीक रहे, रफ़ीक ऑफिशियल हुआ है, अब रुकन के लिए या इस तरह की चीज़ें करनी है। एल I R नहीं। अच्छा मैं बचपन से ऐसा ही हूँ, मैं पुल बैक करना है ना बड़े अच्छे टाइम पे जानता हूँ कि मुझे कहाँ कहाँ से <laughs> <laughs> कब मुझे खुद को रोकना और पीछे आना है। तो मैं आ गया, मैंने कहा यार अच्छा फिर कॉलेज में भी कोई इतनी खास पढ़ाई नहीं चल रही थी, अजीब ही माहौल था, क्लास के अंदर बैठते नहीं थे। तो मैंने यार वालिद साहब को बोला, मैंने कहा नहीं ये नहीं हुआ था। फर्स्ट ईयर के पेपर हुए और मैं पेपर दे रहा हूँ और उस दौरान पता नहीं क्या हुआ, कोई पेपर थे वो कैंसिल हुआ एक पेपर, और वो पेपर दूसरे दिन होना था। अब वो गवर्नमेंट के सिस्टम है अजीब, मुझे पता ही नहीं है। मैं सुबह बारह बजे जब चार नहीं बारह बजे या चार बजे मैं पेपर देने पहुंचा हूँ तो मुझे पता चला कि ये पेपर तो हो गया। आ, पता नहीं कौन सा एजुकेशन का पेपर था मेरे ख्याल से। और उस पेपर की मेरी, मुझे पता था कि क्योंकि मैंने अब पेपर दिया नहीं है, मुझसे मिस हो गया है, मुझे टाइमिंग में कन्फ्यूजन हो गई थी। मैंने कहा यार ये अगले साल दोबारा देना पड़ेगा। मैंने कहा यार छोड़ो। मैंने फिर वालिद साहब के बाद आया, मैंने कहा कॉलेज वॉलेज नहीं पढ़ना, मैं सेकेंड ईयर के नहीं भर रहा एडमिशन फॉर्म वगैरह। उन्होंने थोड़ा कहा कि बेटा पढ़ लो कर लो, नहीं मैंने कहा नहीं यार ये नहीं पढ़ना। अब मैं आ, क्योंकि प्रोफेशनल लाइफ है, मुझे मामू की फैक्ट्री में बैठा दिया गया सुपरवाइज़र।
मुझे एक इजाजत देंगे उसामा, हम प्रोफेशनल को हम आगे जाएंगे, मुझे आपके ना अभी इस पीरियड पे कुछ बात करनी है।
जी जी जी।
हम मैं भी नाइन्टीज की हूँ, मतलब अब तो खैर अभी हम भी बूढ़े होने वाले हैं, लेकिन हम अब लगता है बूढ़े हो गए, लेकिन खैर। तो जिस जिस घर के माहौल की आप बात कर रहे हैं कि वालिदैन बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं और प्रेशर नहीं है, यार ये कैसे, ऐसा तो नहीं होता था।
ऐसा नहीं होता था ना, ऐसा बिल्कुल नहीं होता था। मजे की बात है, कंपैरिजन भी नहीं हुआ ना कभी हमारा कि यार उसके बेटे को देख क्या कर रहा है, तू क्या कर रहा है।
हम्म।
हम आज तक ऐसा ही है, आज तक ऐसा ही है, आज तक मैंने यही किया है। मैं लाइफ में जितना भी स्पॉन्टेनियस हूँ, मेरे वालिद साहब भी बड़े स्पॉन्टेनियस थे और उन्होंने भी बहुत सारे काम किए। शिप यार्ड था उनका, शिप यार्ड पे वो जो शिप्स टूटती थी एक ज़माने में, तो वो लेके शिप तोड़ते थे।
हम्म।
फिर उन्होंने बड़े बड़े काम किए। वो खुद मेरे असल में आ, हाँ मैं आपके मसला हल करता हूँ। मेरे वालिद साहब जो थे वो थे सीरियस थिएटर के एक्टर, ठीक है, वो आर्टिस्ट थे।
जी जी। अच्छा।
और मेरे जो ताया थे वो भी राइटर थे सीरियस थिएटर। जिस ज़माने में टीवी नहीं होते थे तो सीरियस थिएटर्स होते थे। तो जब मेरे ताया मेरे ताया तो बड़े मशहूर थे, उमर शहरियार नाम था उनका। जब उनका इंतकाल हुआ तो मुख्तलिफ अखबारों में खबरें भी छपी हैं उनकी। तो बल हत्ता कि दिलीप कुमार जब पाकिस्तान आया था तो मेरे ताया ने उनको पगड़ी भी पहनाई थी, वो पिक्चर भी है। ये मेरे जो ताया थे, ये ताया और वालिद साहब मेरे दादा से छुप के काम करते थे क्योंकि दादा को पसंद नहीं था। तो मेरे वालिद साहब खुद एक आर्टिस्ट थे, मेरी वालदा भी एक आर्टिस्ट हैं। वो बचपन से ही आर्ट को बनाती हैं, आर्ट आर्ट से बड़ी वाबस्ता हैं। तो जो आर्टिस्ट लोग होते हैं, और आप अगर एक आर्टिस्ट फैमिली के अंदर आपकी अपब्रिंगिंग हो रही है तो उनके लिए, क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी के बहुत सारे रंग देखे हुए होते हैं, बहुत सारे रंग देखे हुए होते हैं, तो उनके लिए अपने बच्चों के लिए भी वो फिर इसी तरह की अपब्रिंगिंग करते हैं। तो मैं मैं कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक ऐसे घराने के अंदर पैदा हुआ जहाँ पे मेरे वालिद साहब भी चीज़ें समझते थे और बड़े स्पॉन्टेनियस थे, क्योंकि वो बड़े करेक्टर्स उन्होंने किए हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर, और वालदा भी आर्टिस्ट थी, उन्होंने भी बड़े रंग देखे हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर। तो कुछ भी करेक्टर, कोई भी किस्म का रंग चढ़ाना अपनी औलादों का उनको कभी परेशान नहीं किया उन्होंने। सारे ही हम ऐसे ही बड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर एक लीडरशिप क्वालिटी होती है, वो भी बचपन से थी। हमने बुरे से बुरे हालात गुजारे हैं, हमने अच्छे से अच्छे हालात गुजारे हैं, आ, लेकिन कभी ये नहीं किया कि यार शादियों के अंदर पुराने कपड़े पहन के जा रहे हैं तो कभी हमारे अंदर वो चीज़ ही, क्योंकि घर में डिस्कस ही नहीं हो रहा ना कि उसने क्या पहना था, इसने क्या पहना था, वो क्या कर रही थी, ये क्या कर रही है। पंचायत वाला जो एल, जो एलिमेंट होता है वो एलिमिनेट ही कर दिया, है ही नहीं हमारे घर पे। हम आ रहे हैं, हम अपनी ज़िंदगी में खुश हैं, हमें परवाह ही नहीं है कि कोई क्या कर रहा है, कोई किसी का बेटा क्या कर रहा है, देख उसका बेटा क्या कर रहा है, तू क्या कर रहा है, ये वाली कंपैरिजन कभी हुई नहीं है। क्योंकि तो हम बहुत अच्छे तरीके से ब्लूम हुए और अल्हम्दुलिल्लाह हमने लाइफ में ऐसे ऐसे डिसीजन लिए हैं कि कोई मसला ही नहीं। और आज देखें जो ज़िंदगी चल अभी भी चल रही है, अभी भी कोई कोई ख़ास इतनी बड़ी अचीवमेंट नहीं कर ली, लेकिन हमें पता है कि कर लेंगे, क्योंकि कभी कोई रोक टोक नहीं हुई। <coughs> और तो इसके पीछे आपने जो मसला था ना कि यार ये कैसा घराना मिला, तो एक आर्टिस्टिक फैमिली समझ लें कि आर्टिस्ट थे।
जी जी हम्म। उसामा, एक और चीज बताइए, आपने अपने मेंटोर का जिक्र किया खुर्शीद साहब का, और ज़ाहिर है वो इतनी पुरानी बात है। इधर मेरा सवाल भी है और आपसे मैंने कंफर्मेशन भी लेनी है कि जिंदगी में मेंटोर्स होना ये हम सबको पता है, लेकिन उन्हें क्रेडिट देना ये हम सबको नहीं आता। ये ज़ाहिर एक बड़े इंसान की निशानी होती है कि इतनी पुरानी बात भी किसी ने कोई छोटी बात भी की है जिसने लाइफ पे इम्पैक्ट डाला तो उसे उसको क्रेडिट दिया जाए। जिंदगी में ये कितना इंपॉर्टेंट है कि आप उस किसी भी बंदे को उसका ड्यू राइट, उसका ड्यू क्रेडिट दें। ये पर्सनली आपको किस तरह किस तरह ग्रो करता है, ये इंपॉर्टेंट कितना है?
यार Abbas भाई, मेरी ज़िंदगी में ना सिर्फ मेंटोर्स ही मेंटोर्स हैं, ठीक है, सिर्फ मेंटोर।
सही।
अभी अभी जो ज़िंदगी आगे चलेगी तो आप देखेंगे कि कितने मेंटोर्स हैं। मैं उनके बगैर आज जो हूँ मैं हो ही नहीं सकता था। अच्छा, मेंटोर करते ही क्या है बेसिकली, आप मेंटोर छोड़ें, आप पीरो मुर्शिद वाले कह लें। मैं पीरो मुर्शिदी में भी मैं कहता हूँ कि पीर जो होता है, पीर होता है ना, वो आपको कुछ नया नहीं सिखाता, कुछ भी नया नहीं सिखाता। कोई भी मेंटोर हो, कोई भी पीर हो, कोई भी आपका मुर्शिद हो, वो आपके अंदर का खाली स्पार्क बाहर निकालता है, वो आपको अवेयर करता है। आपकी अपनी क्वालिटीज जो आपके अंदर होती हैं, सिर्फ उसकी अवेयरनेस होती है। अवेयर होना अपनी ज़ात के बारे में, अपनी लाइफ के बारे में, ये एक ब्लेस है। ये ये ब्लेसिंग हर किसी को नहीं मिलती। तो जो मेंटोर्स आपकी ज़िंदगी में आते हैं और वो आपको अगर आपकी कैपेबिलिटी, किसी आपकी एबिलिटी पे आपको अवेयर कर रहे हैं, तो वो आपकी ज़िंदगी में उन्होंने बहुत बड़ा पार्ट प्ले कर दिया, आप भूल ही नहीं सकते।
तो जो होते हैं ना, जो क्रेडिट नहीं देते अपने मेंटोर्स को, या वो ये बताना पसंद नहीं करते कि उन्होंने बात कहाँ से, कौन सी बात कहाँ से सीखी है, वो अपने अंदर ही एक जंग में चल रहे होते हैं। उनका ज़मीर ही आपस में लड़ रहा होता है, और ये जो लड़ाई होती है अंदर की, ये आपको रोक के रखती है। आप एक लेवल तक भी जाएं ना, अगर आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन जाएं, आप दुनिया के आ, कोई लीडर बन जाएं, आप अगर ये कहें कि जो कुछ हूँ मैं सिर्फ अपनी वजह से हूँ, तो आपसे बड़ा झूठा कोई नहीं। ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। आपको ज़िंदगी के हर मोड़ पे, हर राह पे कोई ना कोई कुछ ना कुछ सिखाता है। इनफैक्ट मेरा एक फ़ैन है, ठीक है, वो अक्सर बहुत पुराना है, यूट्यूब के बाद का नहीं है, क्योंकि मैं ज़िंदगी ऐसी चलती है। तो वो कल आया, कल मैं फ्री बैठा तो उसने कहा क्या कर रहा है, मैंने कहा चलो मैं उसके साथ रास्ते में जा रहा हूँ, सिर्फ ड्राइव करता हूँ मैं, जो ड्राइव करने का, क्योंकि सीनरी मुसलसल चेंज होती रहती है ना, तो मुझे मेरे दिमाग को बड़ा सुकून मिलता है। तो अब उसके साथ एक वो आलिम है और उसके साथ बातें चल रही हैं और उसने मुझे कुछ सिखाया। तो वो मुझे कल बोलता है कि यार मैं समझता था कि मैं आपके पास खाली सीखने आता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि आज आपने बताया कि आप भी मुझसे सीखते हो, मुझे बड़ी खुशी हुई। मैंने बताया, उसको क्रेडिट दिया कि यार ये जो चीज़ तूने समराइज करके मुझे बताई है, तो मेरा इतना टाइम बचा रहा है कि मैं इमाम मालिक की सारी किताबें पढ़ूं और फिर मैं उनकी आइडियोलॉजी को अडॉप्ट करके मैं बोलूं कि वो कितने बड़े फ़लसफ़ी थे, तूने मुझे इतना आसानी से यहाँ पे पाँच मिनट के अंदर समझा दिया। तो जब आप एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, बैक टू द क्वेश्चन, जब आप अंदर ही एक्सेप्ट कर रहे होते हैं ना, आपके अंदर बड़ा सुकून होता है। और जिंदगी में इंसान को क्या चाहिए, क्या चाहिए? अभी आप किसी से पूछेंगे जिंदगी में क्या करना चाहते हो, कोई नया नया होगा उसको पैसा चाहिए, कोई क्या एट द जो बिल्कुल अपनी लाइफ के एंड में होगा ना, बोलेगा यार सुकून चाहिए। तो जब आपको आखिर में चाहिए सुकून, तो रहे ना सुकून में यार, क्यों नहीं रहते? <laughs> तो आपको अंदर बड़ा सुकून और एक एक काम कामनेस आती है आपके अंदर कि हाँ यार मेरी ज़िंदगी में बड़े लोगों ने किरदार अदा किया है और आज जो मैं हूँ वो एक्सपीरियंसेस और वो लर्निंग उनकी वजह से हूँ। तो जो मेंटोर को क्रेडिट नहीं देते वो बेसकूनी के अंदर रहते हैं, जो देते हैं उनको सुकून आता है, <laughs> उनको सिखाने वाले भी फिर बहुत लोग आते हैं आगे।
चलिए उसामा, अब हम कंटिन्यू करते हैं। आप जो अपनी प्रोफेशनल स्टोरी सुना रहे थे कि आपने वालिद साहब को बोल दिया यार ये पढ़ाई वढ़ाई तो मुझसे नहीं होगी, और आप गालिबन एक फैक्ट्री में चले गए, फिर क्या हुआ?
हाँ, मामू की फैक्ट्री थी मेरी।
जी जी।
और होता ये कि अब सीखना है ना बच्चे को, अब बच्चा आ, बड़ा हो गया है, कुछ काम धंधा उसको करना है, तो चार हज़ार रुपये मिल रहे थे। मेरी पहली मेरे ख्याल से अर्निंग तीन हज़ार रुपये या चार हज़ार रुपये थी। मामू की फैक्ट्री पे बैठे हुए हैं, वालिद साहब दुकान पे हैं और ऐसा ही है, थोड़ा सा सोने को तपाया जाता है ना, तो हम बैठे हुए हैं और वहाँ पे सुपरवाइज भी कर रहे हैं। अच्छा, अब हुआ क्या कि 2009 की बात है, मेरे वालिद साहब माशाल्लाह बड़े फिट थे। तो एक दिन मैं फैक्ट्री में बैठा हुआ हूँ और मुझे इतला मिलती है कि बड़े मामू का फ़ोन आता है कि बेटा आ, तेरे अब्बू की तबीयत ख़राब है, उनको हम हॉस्पिटल लेके गए, तू घर पहुंच, मेरी फैक्ट्री मेरे घर के करीब है, तू घर पहुंच और अपनी अम्मी को बता दे कि तेरे अब्बू की तबीयत ख़राब है, हम हॉस्पिटल लेके गए हैं।
आ, तो मैंने कहा अच्छा अच्छा मेरे मामू कहते हैं कि तू एक काम कर, तू ड्राइवर के साथ जा। जो सुजुकी का ड्राइवर था उनका जो, उसके साथ जा, गुलरेज होगा, वो तुझे घर छोड़ देगा। अब्बास भाई, बड़े मामू जो हैं वो मेरे माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा इंटेलेक्चुअली तौर पर ना मैं उनको बड़ा ही आइडियलाइज करता हूँ, ठीक है। और मुझे उनको अच्छा इससे पहले मेरी अम्मी को हार्ट अटैक आ चुका था और मुझे पता था कि अम्मी की तबीयत सही नहीं है। अब मामू के मुंह से ये बात सुनना, अल्हम्दुलिल्लाह जहन जिस तरह चलता है, मुझे उस लम्हे पता चल गया, मगरिब की अजानें हो रही थी कि मेरे वालिद साहब इस दुनिया में नहीं रहे। सिर्फ इतनी बात पे कि हॉस्पिटल लेके गए, तबीयत ख़राब है और तू चल। अच्छा मेरे मामू इतनी आ, सोच वाले बंदे हैं कि वो साथ साथ ये भी सोच रहे हैं कि इस लड़के को कुछ ना कुछ शक होगा, ये शायद चल के, क्योंकि घर के बड़े करीब था, दो गलियां छोड़ के चल के ना जा पाए तो इसको गाड़ी में भेजो। और मुझे पता था कि क्या हुआ है, क्योंकि आप एक मेंटली तौर पर प्रिपेयर कर रहे होते हैं ना, ठीक है, अम्मी को जाके बताएंगे, वो मेंटली प्रिपेयर होंगी, फिर थोड़ी ख़तरनाक न्यूज़ आएगी क्रिटिकल वो सिचुएशन वाली, फिर बताएंगे, फिर मुमानी आएंगी संभालने के लिए, फिर बताएंगे कि इंतकाल हो गया है। अच्छा मुझे इस फ़ोन कॉल पे ही पता चल गया कि यार मेरे वालिद साहब जो सुबह बड़े हंसते खेलते गए थे, आ, वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। 2009 की बात है ये। अब मैं घर पे चढ़ता हूँ, पहुँचता हूँ, सीढ़ियों पे पहुँचता हूँ, तो मेरे छोटे भाई की कॉल आती है, जो जो भी जो अपनी प्रोफेशनल लाइफ वो भी शुरू करता है, वो उस मार्केट के अंदर होता है जहाँ वालिद साहब होते हैं। वो रोते हुए मुझे बताता है कि मैं अपने गेट की, <clears throat> हमारा है ना घर था ये वाला जो अजीज़ाबाद में जो थे हम, तो फोर्थ फ्लोर पे था, तो मैं अपने घर की पोर्शन था, तो मैं अपने घर की दरवाजे पे खड़ा हुआ हूँ, मेरे भाई का फ़ोन आता है और मुझे बताता है रोते हुए कि वालिद साहब का इंतकाल हो गया।
हम्म।
अच्छा मैं यहाँ पे वो प्रैक्टिस कर रहा हूँ द पावर ऑफ नाउ. मुझे नहीं पता, अभी अभी तक मुझे नहीं पता था, 2009 तक मुझे नहीं पता था कि मेरे अंदर ये चीज़ है, लेकिन एकदम से मैं अपने भाई को फ़ोन पे तसल्ली देता हूँ कि तू जो अल्लाह की मर्ज़ी वो हो गया, तो दिल हल्का नहीं कर, अल्लाह अब्बू के लिए दुआ कर। फ़ोन पे खड़ा हुआ हूँ, वालिद साहब यार कितना कि, क्या एज होगी मेरी, अठारह साल, और आ, मैं अपने भाई को बता रहा हूँ, मैं घर पे कोई भी नहीं है मेरे, मुझे पता है इस वक्त घर पे कोई भी नहीं होगा, मैं ही सबसे पहले आता था मगरिब के बाद। मैं घर का दरवाज़ा बजाता हूँ, अंदर जाता हूँ, वालदा जो हैं वो खाने का इंतज़ाम कर रही हैं, टीवी चल रहा है, उस पर कोई न्यूज़ चल रही है, वालदा न्यूज़ बड़े सुनती थी, वो न्यूज़ चल रही है, टीवी बाहर कॉमन के अंदर, वो किचन के अंदर सब्जियां काट रही हैं। मैं अपनी वालदा को बुलाता हूँ, सोफे पे बैठाता हूँ, अम्मी इधर आओ, मुझे पता है मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। <clears throat> मैं रिमोट उठाता हूँ, पावर का बटन दबाता हूँ, अम्मी का हाथ पकड़ता हूँ और कहता हूँ कि जो ज़िंदगी और मौत है वो अल्लाह के हाथ में है। अम्मी एकदम चीखती, क्या हुआ, क्या बातें कर रहा है, कैसी बातें कर रहा है।
आ, मैं कहता हूँ कि जो है वो वालिद साहब का <clears throat> पापा का इंतकाल हो गया है। अम्मी कहती हैं क्या बकवास कर रहा है तू, झूठ, डिनाइल चला गया, डिनाइल मोड में आ गई हैं वो। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह तरबियत ऐसी हुई हुई है, चीज़ें ऐसी हैं कि शऊर इतना है वालदा को भी, <clears throat> उनको पता है कि अब बेटा झूठ तो नहीं बोलेगा, ऐसी बड़ी बात। वो खड़ी होती हैं रोते रोते, आंसू हैं, अजीब सी बोले जा रही हैं, क्या बोले जा रही हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं अवेयर हूँ सिचुएशन से। मैं मुझे पता है कि अब एकदम से आपके कंधों पे जिम्मेदारियाँ नहीं आ जाती, मुझे पता है कि एकदम से मेरे कंधों पे, क्योंकि मैं बड़ा हूँ, भाई जो मैंने आपको बताए थे वो वालिद साहब ने अपनी हयाती में अलग कर दिए थे, सारे के सारे सेपरेट हो गए थे, और मामलात होते हैं आपको पता है वो फिर, लेकिन मुझे पता है कि अब इस घर का मैं बड़ा हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब वो सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी एकदम कंधों पे आता है आपके, उस लम्हे या तो वो उसके जो लोग होते हैं उसके बोझ से झुक जाते हैं, मैं कि कोई कंधा ढूंढता रोने के लिए, ठीक है, यही होता है ना कि कोई मैं रोता, मैं पागलों की तरह रोता क्योंकि अठारह साल का हूँ, वालिद साहब चले गए, या फिर उस लम्हे जो मेरा जहन है कि यार अब तुझे ही करना है, ठीक है, वो विद इन सेकेंड से एक जहन में आता है कि बेटा अब तुझे ही करना है। तो मैं अपनी वालिद साहब वालदा को इतला देता हूँ, मामू ने तो बोला था तबीयत खराब है, मैंने तो बता दिया, उनको हार्ट की बीमारी है, वो खड़ी होती हैं, मगरिब का टाइम हो रहा है, वो नमाज पढ़ती हैं। मेरे जहन में क्या चल रहा है कि यार वो अभी वालिद साहब की मैयत लेके आएंगे और घर में गेमा गेमी का माहौल होगा, वालदा क्योंकि अब नमाज पढ़ने बैठ गई हैं, वो अल्लाह के हवाले हो गई हैं, तो मुझे पता है कि उनके साथ घर पे कोई भी नहीं है, दो बंदे हैं। मैं जाता हूँ, मैं गुसल करता हूँ, ठीक है, और क्योंकि अब मुझे तैयार होना है, मैं शलवार कमीज निकालता हूँ, अपने पहनता हूँ। आज भी मैं सोचता हूँ ना, जब उसको मैं उस लम्हे को सोचता हूँ तो मैं सोचता हूँ कर क्या रहा था यार, मुझे तो बैठ के रोना चाहिए था, मैं तो बिल्कुल हेल्पलेस हो जाता। नहीं भाई, मैं जाता हूँ, इतनी देर में वॉशरूम के अंदर हूँ, मामू का फोन आता है छोटे वाले का, और बोलते हैं कि बेटा तेरे, वो बड़े गमगीन अंदाज में कि तेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया है, हम आ रहे हैं। मुमानी सारी करीबी रहती थी ना कि मुमा, अच्छा अम्मी जो है ना मेरी, वो बहुत ही जज्बाती हैं, उनको संभालना है ना, मतलब सब डर रहे हैं, भाई भी डर रहे हैं कि इनको कैसे संभाला संभालेंगे हम। तो वो कहते हैं कि तेरी मुमानियाँ आ रही हैं, अपनी अम्मी को कुछ नहीं बताई हो, वो आ रही हैं, हम भी आ रहे हैं, बैठते हैं, फिर बताएंगे। मैंने कहा मैंने बता दिया। और मेरे मामू एकदम भड़क होते हैं, पागल है क्या तू, तूने अपनी अम्मी को कैसे बता दिया, ये वो, अब क्या होगा, रोक। अब अब वो आ रही है, मैं बाहर निकलता हूँ, अम्मी मसले पे बैठी हुई हैं, रो रही हैं, दुआएं मांग रही हैं, गिले शिकवे कर रही हैं अल्लाह से, एक अजीब चल रहा है ना। अच्छा अब मैं वेट कर रहा हूँ, मेर, मेरा दिमाग किस तरह चल रहा है, मैं आज भी कुछ सोचता हूँ ना, मैं अपनी जो साइकियाट्रिस्ट को जो है एक मेरी दोस्त, उनसे मैं बात कर रहा था, मैंने यार वो ये ये एक सीन हुआ था, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये दो छोटी छोटी बहनें वो ट्यूशन के अंदर, अब मुझे पता है कि उनको ट्यूशन से लाना है, तो अब मैं वेट क्या कर रहा हूँ, इतना बड़ा आपके ऊपर सदमा आ गया एकदम से, लेकिन मैं वेट क्या कर रहा हूँ कि कोई घर पे आए, अम्मी को उनके हवाले करके मैं अपनी बहनों को लेके आ जाऊँ।
तो इतनी देर में मुमानियाँ वगैरह पहुँच जाती हैं। जब वो आती हैं अब अम्मी को कंफर्मेशन हो जाती है कि अब तो हंड्रेड परसेंट सच बात है। तो वो चल रही होती है कि उनका ट्रामा पीरियड चल रहा होता है। मैं मामियों को, अपनी मुमानियों को बोलता हूँ कि आप संभालें और मैं अपनी बहनों को लेके आ रहा हूँ। मतलब आप सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी देखें कि अट्ठारह साल का लड़का हूँ यार, नया नया जवान हुआ हूँ। मैं जाता हूँ ट्यूशन टीचर को फ़ोन करता हूँ, मैं कहता हूँ कि वो यार मेरी बहनों की ना मैं लेने आ रहा हूँ, उनको छुट्टी देते हैं। बोलती नहीं अभी तो छुट्टी नहीं देंगे हम, अभी तो वो अभी तो आई हैं, अभी तो पढ़ेंगी। मैंने कहा इनके अब्बू का इंतकाल हो गया। तो वो एकदम से चीखती हैं। मैं बड़ी काम लहजे में बात कर रहा हूँ, मैंने कहा इनके मैं भाई हूँ उनका और हमारे वालिद साहब का इंतकाल, वो चीखती हैं, मैं लेके आता हूँ। अब मैं अपनी दो छोटी बहनों को देख रहा हूँ, मैंने कहा यार उनको भी थोड़ा सा करना पड़ेगा इनके साथ भी ना, अब क्या करूँ मैं ले। और छोटी वाली को तो पता ही नहीं है इतना खास, उनको घर पे करता हूँ, इतनी देर में लोग आना शुरू हो जाते हैं और एक अजीब सा वो चल रहा है ना। मैं देख रहा हूँ, मैंने कहा यार अब सबको तसल्लियाँ देनी है। वो बड़े मामू आते हैं, इतनी देर में वालिद साहब की डेड बॉडी आ जाती है, बड़े मामू आते हैं, सब आते हैं भाई वगैरह। और वो कंधे पे कंधा, मैं सबको कंधा दे रहा हूँ अपने घर वालों को। यार वो वो लम्हा था ना, वो मैंने अपने अंदर जो पावर महसूस की थी ना, यार मैं इतना पावरफुल हूँ, इतना पावरफुल हूँ मैं कि मैं इतने बड़ी ट्रेजेडी हो गई मेरी ज़िंदगी के अंदर और मैं सब मैनेज कर रहा हूँ। तो वो एक सेंस ऑफ पावर था ना, उसने मुझे मेरे अंदर से जितना भी डर था ना वो निकाल दिया। अच्छा मज़े की बात बताऊँ, मेरे वालिद साहब के इंतकाल से तीन दिन पहले मैं वॉशरूम के अंदर बैठा हुआ हूँ, वहाँ बैठे हैं, आपके दिमाग, आपका दिमाग चल रहा होता है ख़यालों के अंदर, और मैं मैं मेरी इमेजिनेशन है ना बड़ी खतरनाक किस्म की है, और मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया, पता नहीं क्यों, है ना, लोगों को अजीब लगेगा, एकदम से एक सोच आती है और मैं पागलों की तरह रो रहा हूँ बाथरूम में बैठ के। अल्लाह की तरफ से मैंने वो अपना एक पूरा पीरियड जो ट्रामा था, जो एक सैडनेस थी, वो तीन दिन पहले निकाल दी थी। मैं मैंने आज तक ये बात किसी को बताई नहीं है। वो तीन दिन पहले एकदम से एक, एक आया। मैं अगर कोई चीज़ इमेजिन करता हूँ ना अब्बास भाई, मैं उसके अंदर पूरा इन्वॉल्व होता हूँ। ये इमेजिनेशन की एक अल्लाह की तरफ से खुदादाद सलाहियत है, मैं वो पूरा इन्वॉल्व होता हूँ। तो जब वो सोच आए और मैंने वो पूरा का पूरा इमेजिन किया सिनेरियो, मैं पागलों की तरह तीन दिन पहले रो चुका था। फिर उसके बाद जब ये हुआ तो मुझे मुझे सेंस ऑफ पावर आई कि यार मैं इतना पावरफुल हूँ। बहरहाल फिर <clears throat> ज़िंदगी आगे चली। अब प्रोफेशनल लाइफ तो शुरू हुई थी वालिद साहब की दुकान से।
तो मुझे दोबारा मुझे दोबारा इजाज़त दीजिएगा, इसमें फिर मेरे पास दो सवाल हैं, मुझे माफ़ कीजिएगा। सबसे पहले रो जैसे क्योंकि ये सवाल मेरे जहन में गर्दिश कर रहा था कि आपने कहा कि जब ये मामला हो गया तो आप रोए नहीं, आपने सबको संभाला, और हम द पावर ऑफ ग्रीफ देखते हैं ना कि रोना कितना अहम होता है, वो अंदर से निकालना। वो अच्छी बात है, आपने मुझे बता दिया कि तीन दिन पहले ये हो चुका था। अगर आप इस पर मुख्तसरन रोशनी डाल सकें कि डिनाइल में जाने से बेहतर है कि चीजों, वो जो पावर ऑफ ग्रीफ मैंने पहले बात की, वो कितना इंपॉर्टेंट होता है किसी भी इंसान के लिए कि अगर कोई दिल में इमोशन है तो उसे निकाल लिया जाए, उसे एक्सेप्ट कर लिया जाए।
बिल्कुल यार नहीं होता ना, अगर आप अपने एक आग होती है, ये आग होती है, ठीक है, आप आंखों से पानी निकालते हैं ना तो वो पानी उस आग को बुझाता है। रोना सुन्नत है, नबियों की सुन्नत है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रोए हैं, ठीक है, रोते थे वो खलवत में जाके अल्लाह से ग्रीफ करते थे, बहुत सारी जो उनको गम होते थे, जो बातें होती थी वो करते थे, सुन्नत है, ठीक है। तो रोना एक कहते हैं मर्द नहीं रोता, क्यों नहीं रोता भाई, रो। उसके बाद भी ऐसा नहीं है कि मैं कह रहा हूँ कि मैं बड़ा स्ट्रांग हूँ, तन्हाई में, तन्हाई में, बिल्कुल तन्हाई में उसके बाद भी मैं बड़ा रोया। और तन्हाई में आपका जो सबसे बड़ा पार्टनर होता है वो अल्लाह ही होता है। अच्छा, कुदरती ये हुआ कि मैं तीन दिन पहले, मैं आज भी उस बात को कहता हूँ ना, मेरी ज़िंदगी में स्पिरिचुअल जो स्पिरिचुअलिज्म है उसका भी एक बहुत बड़ा पार्ट है, उस पर हम आगे जाएंगे जब मुझे उस हिसाब से मेंटोर मिलते हैं।
जी जी।
लेकिन कहीं पे मुझे लगता है कि कुछ इस किस्म की एबिलिटीज़ जो थी वो पहले से थी मेरे पास। आ, मेरे पास मैं पावर नहीं कहूँगा, लेकिन कुछ इस किस्म के एक्सपीरियंस हुए हैं। जैसे मैं अपने वालिद साहब की डेथ पे तीन दिन पहले, दो या तीन दिन पहले मैं रो रहा हूँ, और मैं इतना रोया हूँ जिस तरह वाकई हो गया। और उसके बाद मैं अपने आप को खड़े होकर मैं अपनी मेंटल है, मैं अपना एहतसाब आज तक बहुत खतरनाक तरीके से करता हूँ हर चीज़ पे। तो मैं खड़ा हो रहा हूँ, मैं पागल तो नहीं हो गया कहीं, मैं क्यों रो रहा हूँ? लेकिन वो एक जो था गम, वो अल्लाह की तरफ से था, जो गम था वो पहले निकल चुका था, तीन दिन के बाद हुआ। उसके बाद भी मैं ग्रीव तो मैं काफ़ी अरसे तक करता रहा हूँ। जो रोते नहीं है वो फिर शौक के अंदर आ जाते हैं, ट्रॉमा के अंदर आ जाते हैं। उनके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बिल्डअप होती हैं, जिनसे वो सारी ज़िंदगी छुटकारा नहीं पा सकते। तो बड़ा ज़रूरी है।
उसामा, एक और बात का मुझे जवाब दीजिए। मेरा ख्याल है अगर आपने जो टाइमलाइन बताई, ये मैं अंदाजा कर रहा हूँ कि आप थर्टीज में होंगे, लाइक लेट थर्टीज इनिशिएट हो रहा होगा या बिल्कुल खत्म हो रहा होगा ना ट्वेंटीज।
हाँ, चलो थर्टी वन होने वाला हूँ मैं अगले महीने।
इस माशाल्लाह, इस एज में भी कि हम फिर आगे बात करेंगे कि आपका मैरिटल स्टेटस क्या है और सब, लेकिन इस एज में भी बाप का ना होना, क्योंकि मैं अगर मैं भी सदमे से गुजरा हूँ, तो वो वो जो साया अचानक हट जाता है और मतलब अब तो लोग समझते हैं ना, अब तो बड़ा हो गया, अब थर्टीज है, चलो अभी खुद मर्द हो गया। ये थॉट कि यार इस मर्द को भी ना असल में किसी बड़े मर्द की जरूरत है, क्योंकि वो जरूरत तो हमेशा रहती है। वो जो खला है, अगर आप उसके बारे में मुझे समझा सकें।
यार मेरे भाई ना, अभी हम, मेरा एक छोटा भाई है, वो फिटनेस ट्रेनर है जौहर के अंदर, गुलिस्तान जौहर के अंदर उसका बहुत बड़ा जिम है, ठीक है। इससे छोटा भाई है मेरा, वो भी फूड बिजनेस के अंदर है, उसकी डिलीवरी चल रही होती है माशाल्लाह।
हम्म।
मैं भी एक वेल सेटल्ड अडल्ट हूँ। मेरे भाई ने ना दो चार दिन पहले एक Facebook पे पोस्ट शेयर की, और उसमें ये था कि यार अगर मेरे वालिद साहब ज़िंदा होते ना, मतलब मुझे एग्जैक्ट अल्फाज याद नहीं रहते कभी भी, लेकिन वो आज बड़ा फ़ख्र करते मुझ पे, ठीक है। तो मैं वो वो पार्ट मिस कर रहा हूँ। तो मैं उसको देख कर, अच्छा इससे पहले जो मेरा अपना चलता था ना यार, मैं अपने आप कहते हैं ना, नहीं यार कभी ज़िंदगी में वो खला पुर, पुर नहीं हो सकता। अब बड़ी ख्वाहिशें होती हैं, मेरी ज़िंदगी की हर ख्वाहिश थी, मेरी शादी हो रही है और मैं देख रहा हूँ यार काश वालिद साहब होते, ठीक है, निगाह में आ, गले मिल रहे होते, कुछ कर रहे होते, खुश हो रहे होते, मेरे बच्चे हुए। मैं एक लाइफ देना चाहता हूँ अब कि यार उनकी अब रिटायर्ड ज़िंदगी होती है, अगर वो होते तो मेरे मेरी बेटी, क्योंकि वो ना मेरे वालिद साहब की मैंने आपको बताया पांच बड़े भाई थे, फिर हम तीन हुए, तो बेटियां नहीं थी, बेटियों की उनको शदीद तरीन ख्वाहिश थी। जब मेरी पहली बहन पैदा हुई ना तो उन्होंने पूरे हॉस्पिटल को टिप दी और वो बस जो भी आता ना उस उस जमाने में पाँच पाँच हजार रुपए <laughs> उनको बांट रहे थे, तो वो उनकी वो ख्वाहिश थी। तो जब मैं अब अपनी बेटी को देखता हूँ, वो जिस तरह नाज नखरे कर रही होती है, मैं कहता हूँ, मैं सोचता हूँ कि जो मेरे वालिद साहब होते यार इसको तो हम कुछ कह ही नहीं सकते थे, इसको तो हम ए नहीं कर ये भी नहीं कह सकते थे। वो घुसी पड़ी होती, वो खेल रही होती, या कभी मैं अपने बाप को आ, कहीं खाने पे लेके जाऊं, ये सारी ख्वाहिशें हैं ना, ये सिर्फ ख्वाहिशें रह गई। मुझे याद है कि क्योंकि मेरी वालदा है ना, वो थोड़ा सा जब हमारे हालात ऊपर नीचे हुए थे ना, तो मेरी वालदा थोड़ा रिस्ट्रिक्ट कर दिया था हमारा बाहर का खाना पीना ना, हमने अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ की है। मुझे दो बार याद है मैं अपने वालिद साहब के साथ स्कूल से वापसी पे मिस्टर बर्गर खाए मैंने, या एक बार मैंने जो जल्दी छुट्टी आ जाती है ना कभी कभी आपको जल्दी लेके आ रहे हैं, तो वो ऐसे कोई इवेंट्स होते थे तो वो जल्दी लेके आते थे, तो दो बार मिस्टर बर्गर, एक बार हमने सेवन स्टार होटल है सोल्जर बाजार पे, वहाँ पे मुर्गे मुसल्लम मैंने पहली बार अपने वालिद साहब के साथ खाया खाया अकेले में।
जी जी।
तो मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि मैं उनको कहीं लेके जाऊं डिनर पे। आप ज़ाहिर बातें नहीं जा सकते, लेकिन ये ख्वाहिशें हैं। ये खिला जो खुला है, ये ये खुला कभी ज़िंदगी में कभी पुर नहीं होगा। आज भी हम कर रहे होते हैं ना, मुझे एक अप्रूवल चाहिए होती है, अम्मी खुश हैं, अम्मी बड़ी हैं, अम्मी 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 हैं, लेकिन जो वालिद साहब होते हैं ना कि वो खड़े होकर ज़रा कंधा थपथपा देते कि बेटा वाह, दिल खुश कर दे।
वो जो अथॉरिटी से आपको एक अप्रिसिएशन मिल रही होती है।
अथॉरिटी से अप्रिसिएशन मिल रही होती है। आप किसको अथॉरिटी, मैं किसी को नहीं मान सकता अथॉरिटी। मेरा बाप होता तो मेरा बाप होता। मुझे अपने वालिद साहब सबसे ज़्यादा ख्वाबों में नज़र आते हैं। हर महीने में एक बार वो आते हैं और वो जो फिर चीज़ें चल रही होती है ना, वो मेरी ज़िंदगी में मेरी ज़िंदगी में सुकून ला रही होती है। यार हाँ, मुझे ही नज़र आते हैं पूरे घर में, वो सारे घर वाले शिकवा करते हैं कि हमने तो कभी, हमें तो आते ही नहीं है, <laughs> तुझे क्यों आ रहे होते। तो हाँ, बड़ा खुला है यार, है है।
खुदा उनके खुदा उनके दर्जात बुलंद करे। अब प्लीज, अब हम प्रोफेशनल, सॉरी हम कहीं निकल गए थे, लेकिन वहां जाना बड़ा जरूरी था आपको समझने के लिए।
आमीन आमीन आमीन।
अब अगर आप अपना प्रोफेशनल मुझे बता सकें।
फिर वालिद साहब की दुकान पे बैठे, ठीक है, ये एक्सपीरियंसेस हैं ज़िंदगी के जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जिसने मुझे बनाया।
मकसद भी यही है ना कि आपकी जो कहानी है, जैसे आपने खुद कहा कि वही इंसान को बनाती है, जो भी आज जैसा भी वो आज है।
ऐसा ही है। अब हम दुकान पे बैठे हैं, वालिद साहब की, जो वालिद साहब चला रहे थे, दोनों भाई चले गए, हम अय्याशियाँ कर रहे हैं और हम दिमाग में सोच रहे हैं, पहली सोच जो आ रही है, नए नए जवान हुए हैं, यार वालिद साहब क्या करते थे, हमें तो हर किस्म की ख्वाहिश हम पूरी कर रहे हैं, यार ये वालिद साहब कर क्या रहे थे हमारे साथ ना, क्यों वो इतनी, वो पैसा कहाँ पे जाता था, हमें नहीं पता था, क्योंकि हमने अभी कारोबार सीखना शुरू किया था, हमें नहीं पता था कि हम जो अय्याशियाँ कर रहे हैं वो हम अपना कैपिटल खा रहे हैं, ठीक है, <laughs> कमा कुछ नहीं रहे, और बड़ा अजीब सा ऐसा, और पता भी नहीं चला एक साल में हम कहाँ से कहाँ आ गए। एक साल लगा, सिर्फ एक साल लगा वालिद साहब की डेथ के बाद, तबाह बर्बाद कर दी हमने सारा कारोबार जो उनका सेट हुआ हुआ था, मार्केट के पैसे चढ़ गए और आइडिया ही नहीं है, कुछ पता ही नहीं है, हर तरफ से आ, एक होती है खानदान ये वो कि यार ये बच्चे क्या कर रहे हैं, परेशानी होती है, फिक्र होती है, वो फिक्र की जद में हम अपने आप को नाकारा महसूस करने लगे। और फिर घर पे आ, बड़ा मतलब दुकान अपनी है, सब कुछ अपना है, घर अपना है, लेकिन ऐसी नौबत आ गई कि बिल्कुल सफ़ेद पोशी की ज़िंदगी जो होती है वो इख्तियार कर ली। सुबह का खाना पक रहा है, दोपहर का नहीं पक रहा, दोपहर में बहनें स्कूल से आ रही हैं, दोपहर को नहीं खा रहे, और रात को फिर हम कुछ लेते हुए आते हैं चावल मुर्गी, तो वो फिर रात को सालन चावल बनता है वही खाते हैं, सुबह नाश्ते का बंदोबस्त हो जाता है। रोज़ के तीन सौ रुपये आ रहे हैं, सत्तर रुपये रक्शे के जाने के आ रहे हैं, सत्तर रक्शे के आने वापसी में आ रहे हैं। मतलब ऐसी ज़िंदगी कि मैं अब भी वो इमेजिन करता हूँ ना, तो मैं कहता हूँ कि यार अल्लाह ताला इतनी ताकत कहाँ से आ गई थी कि हमने वो सरवाइव कर लिया वो एक पीरियड। मैं बता रहा हूँ, फाके फाके कर रहे हैं हम, दोपहर को खाना नहीं खा रहे, दोपहर का फाका हो रहा है। उस दौरान एक वाकया है जो उस दौरान हुआ था और जो मैं, उसने भी मेरी ज़िंदगी में बड़ा पार्ट प्ले किया है। वो ये हुआ था कि हड़तालें बड़ी चलती थी कराची के अंदर, मतलब आए दिन, और हम, हमारी दुकान थी गोली मार के अंदर, गुलबार, नया गुलबार के अंदर, तो कभी किसकी हड़ताल, कभी क्या कभी क्या।
जी जी।
तो जुम्मा, जुमेरात जुम्मा योम सौग हो गया, पता नहीं ऐसे ही कुछ, और हफ्ता भी कुछ गए और बंद करके आ गए। अब संडे का दिन आ गया। अब आपको पता है कि हम डे टू डे, मैंने आपको बताया ना, डे टू डे जी रहे हैं, घर में कुछ नहीं, रात का बस कुछ। वालदा मेरी बड़ी साबिर शाकिर और हर फन मौला थी, तो वो कुछ ना कुछ हो जाता था, भूखे कभी नहीं सोए हम अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन दोपहर का खाना मेरी बहनें नहीं खाती थी, वो मेरी ज़िंदगी पे मैंने अभी तक उस चीज़ को मैं भूल नहीं पाया।
तो भाई आ, अब आ रहा है संडे, हमारे यहाँ मामू करीब ही रहते हैं, तो उनको आ, हम इस हालात में भी उनको पता नहीं कि हमारे हालात क्या हैं, नहीं पता, बताया ही नहीं, इतने खुददार है अल्हम्दुलिल्लाह।
हम्म।
ठीक है, ईद पे ईद पे कपड़े नहीं बन रहे, ठीक है, एक एक ईद ऐसी गुजरी कि बस वो अम्मी ने, अम्मी बड़ी, मैंने कहा ना आर्टिस्ट हैं, तो उन्होंने इतना प्यारा मेरी बहन के लिए सूट बनाया और पूरा मोर बनाया था उन्होंने कढ़ाई से, आज भी संभाल के रखा हुआ है, पता ही नहीं है किसी को।
माशाअल्लाह।
तो वो ऐसा हुआ संडे वाला दिन है, मामू का फ़ोन आ रहा है और मामू कह रहे हैं कि हम, मैं और मुमानी आ रहे हैं, हमारे घर पे कुछ भी नहीं है, नाश्ता हमने पता नहीं डबरोटी चाय ऐसा कुछ खाया था, और हम घर पे आ रहे हैं और बिरयानी हम और खाना हम वहाँ पे खाएंगे। अब काटो तो खून नहीं, पैसे नहीं है घर में, हैं, दुकानें बंद हैं, हड़तालें चल रही हैं, संडे वाले दिन तो मार्केट खुलती नहीं है, कोई चार पांच दुकानें खुलती हैं। मैं और मेरे भाई बड़े इधर उधर से हमने पैसे जोड़े और सत्तर रुपए करके भाई को भेजा दुकान पे कि तू जा, जो हो फौरन लेके आ, ग्यारह बजे का टाइम था, जैसा हो जो हो तू फौरन लेके आ और बस तू आ जा, ठीक है, फिर हम कुछ वापसी में तुझे बता देंगे, मैसेज कर देंगे क्या लाना है, तू कुछ लेता हुआ आ जाइए। भाई गया दुकान पे, ठीक है, आ, टाइम गुजरता गया, बारह बजे मैं मैसेज मैं मैसेज किए जा रहा हूँ कि कुछ हुआ कुछ हुआ कुछ हुआ, मतलब क्या फीलिंग है यार, आज सोचता हूँ ना तो आज हंसी आती है। कुछ हुआ कुछ हुआ कुछ हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, कोई भी नहीं आया। दो बज गए, दो बजे मामू का फोन आता है दोबारा, कहते हैं कि वो आ, ना तेरी भाभी ने, अम्मी को बोलते हैं कि भाभी ने ना बिरयानी बना ली है, तो बस हम वही लेके आ रहे हैं और हम साथ खाएंगे जो था। एक जो खतरनाक वाली कैफियत थी दिमाग के ऊपर से कि यार आज तो खुला ही खुला, आज तो खुला ही खुला, बस वो अल्लाह ने किस तरह उनके दिल में क्या आया क्या नहीं आया, वो अल्लाह ने किस तरह वो राज छुपाया हमारे, हमारी गैरत को ठेस नहीं पहुंची। मैं भाई को मैसेज किया, मैंने कहा तू घर आ जा, बोले हाँ यार वो सौ डेढ़ सौ रुपये, मैंने कहा तू रक्षा कर घर आ जा, हो गया काम। तो वो आए, मामू आए, हम भूखे ही थे, नाश्ता ही किया हुआ था, मगरिब के टाइम आए, बिरयानी शिरयानी लेके मामी बड़ा सा पतीला बना के आई, खाया पिया पेट भर के, अल्लाह तेरा शुक्र है। अगले दिन वो बच गई तो वो हमने हमारे घर पे ही थी तो वो रह गई, तो अगले दिन सुबह नाश्ते में भी वो खाया। वो वो एक दिन था ना, उसने रियलाइज कराया कि यार बस यार हो गया जो होना था, अब निकलो यहाँ से, क्या कर रहे हो। और अल्लाह ने किस तरह पर्दा रखा और किस तरह हमने मेहमान नवाजी भी की और फिर फिर क्या था, फिर भाई हम गए दुकान पे, अब कुछ करना है। तो छोटे वाले भाई जो था वो मोबाइल में था, मोबाइल से उसको बड़ी दिलचस्पी थी। अब इंटरनेट का दौर ख़त्म हो गया ना, 2008 का पूरा मैं साल इंटरनेट से मिसिंग रहा हूँ, क्योंकि मैं या तो 2000 2009 का 2009 का पूरा साल मैं इंटरनेट से मिस रहा हूँ। उससे पहले मैं ऑर्कुट पे बहुत एक्टिव था। तो अब वो 2010 वाला जो है ना, 2010 वाला जो ईयर चल रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ 2010 और 2011, उस पर बहुत बड़ी माइग्रेशन होती है Facebook पे, और मैं अपना Facebook पे अकाउंट नहीं बनाता, मैं नहीं हूँ Facebook पे। ऑर्कुट के अंदर तो मैं पाकिस्तान की थर्ड लार्जेस्ट कम्युनिटी का मॉडरेटर था, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का, और मैं बहुत ही ज़्यादा सोशली एक्टिव था।
बहुत अच्छा।
अब मैं नहीं हूँ Facebook पे, दुनिया पे नहीं हूँ, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी के मसाइल में सर घुसा के बैठा हुआ हूँ। मेरे वालिद साहब चले गए, हमने तबाही बर्बादी मचा दी उनके कारोबार की, हमें कक्का नहीं पता। लेकिन इस तजर्बे ने फिर जो एक अंदर से करने की चाह वाला सिस्टम ऊपर किया है ना, भाई गया, उसने कहा यार मैं मोबाइल मार्केट में मुझे एक काउंटर मिल रहा है और मैं बस वहाँ जा रहा हूँ। एक जो सामने वाला जो था मामू के पास काम करता था, वो 2-3 लाख रुपए उसने दिए और दोनों ने मिलके काम शुरू किया। मैं था, मैं क्योंकि मैट्रिक की डिग्री थी मेरे पास, तो मैंने मैंने कहा यार मुझे जॉब करनी है। तो मामू के पास आ, मैंने मामू को कहा कि ये काम समझ नहीं आ रहा, क्योंकि हम बड़े मामू से इस तरह की चीज़ें डिस्कस करते थे। तो उन्होंने कहा बेटा तुझे जॉब कौन देगा, तेरे पास डिग्री क्या है। तो उस वक्त एहसास हुआ कि यार काश पढ़ लेता। फिर भी तो वो सामने वाला जो अकाउंटेंट था मामू का, वो कहीं पे चेस पे जॉब पे जा रहा था, चेस चेस अप पे, यहाँ पे जो है।
जी जी।
तो उसने कहा कि भाई वहाँ पे जॉब है उसामा, वहाँ पे लोग ढूंढ रहे हैं और तू चला जा, मेरा मेरी तो जॉब पक्की हो गई, मेरी बात अटकी हुई है छुट्टियों पे, वो 2 छुट्टियां मांग रहा था, वो एक छुट्टी दे रहे थे, और तू चला जा मेरे रेफरेंस पे ना। तो मैं जाता हूँ ज़िंदगी में पहली बार किसी जॉब के इंटरव्यू के लिए। वहाँ पे पहुँचा, मुझे सीवी भी नहीं पता, तो मैं क्योंकि मुझे आता है, मैंने सीवी कभी बनाई नहीं है, तो सिंपल एक वर्ड का डॉक्यूमेंट बनाता हूँ, नाम लिखता हूँ, ये वो एजुकेशन लिखता हूँ और चला जाता हूँ। अब वहाँ पे मैं वो कहता है कि मैं मैंने कहा था जॉब का इंटरव्यू देने आया हूँ, तो वो कहता है रेफरेंस रेफरेंस लाजमी मान, मानते हैं ना वो। तो मैं रेफरेंस देता हूँ अपने मामू के अकाउंटेंट का, तो वो बोलते हैं बेटा ये तो अभी जॉब पे पता नहीं क्या होता है, मुझे नहीं पता कि ये तो अभी इसने तो अभी ज्वाइन नहीं किया, इसका रेफरेंस हम कैसे ले सकते हैं। ये जिसके रेफरेंस से आया था उसके रेफरेंस का नाम लिखते हैं इब्राहिम भाई का, और वो आगे पता नहीं क्यों है, क्यों क्यों करता है मुझे नहीं पता, वो एचआर में दे देता है कि भाई ये इसके रेफरेंस से आया। अब मैं पहुंचा, मेरे पास कोई खास रेफरेंस नहीं है ना, तो मेरे 3 लोग बैठे हुए हैं। <coughs> एक बंदा बैठा हुआ है और उसका पहले इंटरव्यू होता है, तो वो कहता है कि मैं बीएससी करा हुआ हूँ, उससे इंटरव्यू इंटरव्यू एचआर वाला इब्राहिम करता है, और इब्राहिम जो है ना, इब्राहिम एक बड़ा ही अच्छा किस्म का करेक्टर है, लड़का है आ, जो बर्गर टाइप है, फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहा है और वो इंग्लिश और उर्दू मिक्स कर रहा है। तो वो बीएससी वाले को बोलता है कि नहीं आपके लिए हमारे पास कोई जॉब नहीं है, उसको निकाल देता है। मैंने कहा लो बी सी बी बी अपना बी बी एस सी वाले को निकाल दिया, हम तो गए, हमें क्या जॉब मिलेगी। अच्छा मैं क्यों गया था, मैं शेल्फ बॉय के लिए गया था कि यार जॉब मिल जाए थोड़ा, आ, भाई तो चला गया, वो मोबाइल का उसने काम शुरू कर दिया है, मुझे उसको सपोर्ट करनी है। सबसे छोटा वाला भाई दुकान में बैठा दिया था उन्होंने, वो बहुत छोटा था, वो बहुत छोटा था, पता नहीं क्यों बैठा दिया था। तो मेरे बाद जो बंदा बैठा होता है उसका, उसकी डिग्री मैट्रिक होती है, उसको वो लोडिंग अनलोडिंग मजदूरी में डाल देता है। बोला यार मेरा क्या बनेगा। अब इब्राहिम मुझसे सवाल पूछता है कि हाँ भाई, so your name is Osama. अब हम पढ़े हुए नासरा स्कूल के अंदर, हमारा एक्सपोजर है अंग्रेज़ों के साथ। स्लम डॉग मिलेनियर देखी है आपने, वो सारी वो सारी कहानियाँ दिमाग में चल रही है ना। हमें हमें अंग्रेजी आती है, अच्छी आती है, कभी किसी से बोली नहीं है। मैं उसको इंग्लिश में जवाब देता हूँ, उसकी आंखें यूँ खुलती है, मेरी तरफ देखता है। मैं यार वो my degree is matric but you know I can, ऐसे यूँ होता है ना जो टूटी फूटी अंग्रेजी चल रही है। बोलते हैं नहीं नहीं यार बहुत अच्छी है तुम्हारी अंग्रेजी, तुम चलो। अच्छा वो फिर मुझे लेके जाता है अपनी ब्रांच के अंदर और वो तो मुझसे पूछता है ना कंप्यूटर कंप्यूटर तुम्हें आता है? मैंने कहा मैं एक्सपर्ट हूँ कंप्यूटर में। तो वो ब्रांच के अंदर लेके जाता है। इत्तेफाक से ब्रांच मैनेजर के साथ हम, मैं खड़ा हुआ हूँ, वो मुझे इंट्रोडक्शन करवा रहा है, पीछे से आवाज आती है तू यहाँ पे क्या कर रहा है। मैं पीछे घूमता हूँ तो नोमान भाई एक ठेकेदार होते थे जो मेरी दुकान पे आते थे, चाय पीते थे और माल लेके जाते थे, वालिद साहब के ज़माने से वो मुझे जानते हैं। नोमान भाई मुझे, मैंने कहा नोमान भाई आप? बोलते हैं हाँ मैं यहाँ पे वो अकाउंटेंट हूँ। क्या पार्ट टाइम अकाउंटेंट चल रहे हैं आप? तो दूसरे वाले का नाम मैं भूल गया, वो पूछते हैं कि आप जान, जानते हैं इसको? बोलते हैं हाँ अपना बच्चा है।
जी।
बोला इसकी गारंटी? बोलता है मैं देता हूँ इसकी गारंटी। तो वो मुझे ठग करके कैशियर की जॉब दे देता है चेज अप में। मेरी पहली जॉब, मैं शेल्फ बॉय के लिए आया था, उसने मुझे बोला था शेल्फ बॉय की आठ दस तनख्वाह, हजार तनख्वाह मिल जाएगी और मैं कैशियर लग रहा हूँ। मैंने कहा ठीक है यार, मैं मामू को कहता हूँ, मामू कहता है देख ले कैश का मामला है, मामू कहते हैं। मैंने कहा ओके। अगले दिन से मैं ज्वाइन करता हूँ और मैं एक फास्ट फास्टेस्ट जो कैशियर कैशियर है उनको उनके पीछे खड़ा हुआ हूँ। अब मैं कर रहा हूँ, मैं एक दिन के, अब सीखना क्या होता है हमें, तो हम तो हैं ही सॉफ्टवेयर वाले, हमने जिंदगी यही की है, फोर जी का सॉफ्टवेयर चला रहे हैं वो, हमें आगे नहीं, कैंडले का सॉफ्टवेयर चला रहे हैं वो आ गया मुझे। मैं अगले दिन टिल पे बैठता हूँ और मैं फटाफट बार कोड याद ही करने ना आपको, मेरा नम पैड पे मेरा हाथ बड़ा तेज चलता था। हम कैश कर, कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं। तीन दिन के बाद वो मुझे सॉरी तीन महीने के बाद वो मुझे प्रमोट कर देते हैं। मैं उनकी एक जी आर काउंटर होता है जहाँ पे गुड रिटर्न्स होते हैं, जहाँ पे सिर्फ माइनस में एंट्री सिर्फ वहां पर होती है, उसकी ट्रेनिंग पे खड़ा कर देते हैं। और मैं तीन महीने के बाद वहां पे कर लेता हूँ। अब रमजान आ रहे हैं, मेरे घर के हालात दोबारा स्टेबल हो रहे हैं, भाई अपना काम कर रहा है, तीनों भाई अलग अलग हो गए ना, मेरी सैलरी आ रही है, अब घर के हालात, क्योंकि अब वो था जिस हाल में जीना मुश्किल है उस हाल में जीना लाजिम है। उस दिन के बाद बिरयानी वाले वाक्य के बाद दिमाग पे लग गई थी कि यार ये जिंदगी नहीं है, हमें कोई बताने वाला नहीं था कि ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है, कि ये ज़िंदगी नहीं, अब सब लग पड़े घर के हालात स्टेबल हो रहे हैं, दोबारा हम अपनी रूटीन के अंदर आ रहे हैं, मैं जॉब कर रहा हूँ, भाई वहाँ पे कर रहा है, मेरे प्रमोशन हो रहे हैं, मुझे वो नामजद करते हैं कि यार अगली हमारी ब्रांच जो हम खोलने वाले हैं उसमें तुम हेड कैशियर के लिए नामजद हो। रमज़ान आते हैं, रमज़ान में मैं ओवर टाइम लगाता हूँ, बहुत ख़तरनाक किस्म का तेज़ तरीन कैशियर हूँ मैं, दस महीने मेरी वहाँ पे जॉब है, रमज़ान के बाद मुझे किडनी इन्फेक्शन हो जाता है। और क्योंकि वहाँ पे पानी पीना और वॉशरूम जाना not an option इतने रश के दर, दरमियान जब आपका सीज़न चल रहा हो, चाहते हुए भी नहीं जा सकते आप, कोई रोक टोक नहीं थी लेकिन चाहते हुए भी नहीं जा सकते। तो मैं रमज़ानों के बाद अच्छा खासा ओवर टाइम उठाया, सारी चीज़ उठाई, अब मैं वहाँ से जॉब रिज़ाइन कर दी। रेजिग्नेशन कैसा हो रहा है कि मैं बस मैंने डिसाइड किया मैं घर पे आके, अच्छा मेरे दिमाग में चल रहा है कि क्योंकि अब मेरा भाई स्टेबल हो चुका है, वो मोबाइल का काम कर रहा है, उसमें वो थोड़ा अच्छा कमा रहा है, तो अब वो थोड़ा सा घर को सपोर्ट देगा। अब मुझे अपनी ज़िंदगी की तरफ दोबारा आना है जो मैंने छोड़ी हुई है। कंप्यूटर शम्प्यूटर घर में सब आ गए, अब मैं रिज़ाइन कर देता हूँ। तो घर पे आता हूँ, मैं बताता हूँ अम्मी मैंने ना जॉब छोड़ दी। बोलती है अच्छा, अम्मी बोलती है अच्छा ठीक है, अब क्या करेगा?
आपकी अम्मी बहुत कूल कैरेक्टर है भाई।
मैं अल्हम्दुलिल्लाह। बोले सही है, मतलब आप स्टेबल हो रहे हो, कहीं सपने कि क्या करेंगे तो तेरी तरक्की नहीं भाई, अच्छा ठीक है अब क्या करेगा? मैंने कहा कुछ कर, करते हैं, अभी तो है ना, खुदैमा देख लेगा। भाई को बता, सारे कूल हैं हमारे ना, ओके। अब मेरा भाई मेरी जॉब ढूंढ रहा है। <laughs> तो फिर करीमाबाद है इधर, वहाँ पे मैं चला गया पार्ट टाइम पे चार हज़ार रुपये पे।
जी जी।
मैं, मेरी जॉब कितनी थी, चौबीस हज़ार रुपये थी, वो छोड़ के चार हज़ार रुपये में काम कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अपनी सेटिस्फिकेशन चाहिए। तो वहाँ पे कंपोजिंग हो रही है, वहाँ पे उर्दू टाइपिंग सीख रहा हूँ, डिज़ाइनिंग कर रहा हूँ, सब कर रहा हूँ। वहाँ से फिर दो महीने के बाद जो वहाँ एक बंदा था उसने अपना सेटअप खोला, मुझे गुलशन लेके जाता है बिल्कुल भाई की दुकान के सामने। अब मैं नौ हज़ार रुपये पे वही काम कर रहा हूँ। अब मैं इंटरनेट, मुझे इंटरनेट बिल्कुल मुहैया हो गया है, मुझे सिस्टम मिला हुआ है। वहाँ पे मिलते हैं शोएब भाई। शोएब भाई, अच्छा वो जो बंदा लेके जाता है ना वो दुकान बंद करता है, शोएब भाई अपने पास बुला लेते हैं। अब शोएब भाई मिलते हैं, शोएब भाई भी बड़े अच्छे करेक्टर हैं भाई। उनकी एक बड़ी सी किताबों की दुकान है, वो पायरेटेड किताबें छाप रहे हैं, उर्दू बाजार में उनकी सप्लाई हो रही है। और बस मुझे क्या है, मैं खजाने के बीच में बैठा हुआ हूँ, किताबें एक उठा रहा हूँ, दूसरी रख रहा हूँ, पढ़े जा रहा हूँ, पढ़े जा रहा हूँ। वो उनको पता, अच्छा उनको मेरा इंटरेस्ट पता है कि क्या कर रही है, रिसर्च चल रही है, पता नहीं कितनी पचास साठ किताबें तो उनकी दुकान में बैठ के पढ़ ली होंगी। वो मुझे किताबें इंटरनेट से डाउनलोड कर करके पीडीएफ में हार्ड कॉपी बना बना के मुझे दे रहे हैं, बेटा तू पढ़। ये वो वाले मेंटोर थे कि हाँ तुझे चाहिए तू ये ले। तो शोएब भाई भी बड़े एक अजीब करेक्टर आए, वहाँ पे इंटरनेट की सहूलत मुहैया की हुई है। वो भी थोड़े फ्यूचरिस्टिक थे, आ, क्योंकि वो किताबों के साथ उनकी मोहब्बत थी, पढ़े लिखे बंदे थे। अब वहाँ पे मैं किताबें पढ़ रहा हूँ। तो इस दौरान ना मेरा एक मसला है अब्बास भाई, मैं किसी की भी किसी के लिए भी कुछ भी काम बगैर गर्ज के कर देता हूँ।
तो इस्लामाबाद में एक है इंस्टीट्यूट ऑफ पॉलिसी स्टडिंग, ठीक है, I P S, और वहाँ पे एक नौफिल शाहरुख भाई हैं।
जी जी।
अब उनके साथ Facebook पे अब मैं आ गया हूँ Facebook पे, और Facebook पे आके मैंने अपने करेक्टर दोबारा बनाना शुरू कर दिए हैं। मैं एक बंदे को फॉलो करता हूँ उम्मत अखबार में, क्योंकि उम्मत अखबार हमारे घर पे आता था, तो मैं काशिफ हफीज़ सिद्दीकी मुझे Facebook पे नजर आते हैं, मैं उनको ऐड कर लेता हूँ, वो भी नए नए Facebook पे आए हुए होते हैं, वो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेते हैं।
जी जी।
और इस तरह मैं उनके अंदर अंदर पता नहीं कहाँ से क्या नेटवर्किंग, मेरे अंदर नेटवर्किंग है, मैं नेटवर्किंग के आ, समझें कि चल रहा होता हूँ, नेटवर्किंग बना रहा होता हूँ, तो नौफिल भाई से नेटवर्क बनता है। मैं उनको अपने जो उनकी डिज़ाइनिंग के लिए पब्लिशिंग हाउस में उनको काम होता है, मैं वो थोड़ी बहुत उनको हेल्प आउट कर देता हूँ, <clears throat> सब कर रहा हूँ। तो एक दिन ना मुझे बोलते हैं कि बेटा तुम कर क्या रहे हो, अपनी ज़िंदगी क्यों तबाह कर रहे हो? मैंने कहा तुम इतने टैलेंटेड हो, इतने स्किलफुल हो, तुम कंप्यूटर में इतने आगे हो। तो कहते हैं अच्छा मैं कराची आ रहा हूँ, फिर मैं तुमसे मिलता हूँ। नंबर वंबर शेयर होता है, वो कराची आते हैं, मुझे बुलाते हैं नर्सरी पे, मैं चला जाता हूँ। मैं, मैंने आज तक ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी में किसी से इस किस्म का सवाल नहीं का किया कि क्यों बुला रहे हो, क्या काम है, क्या पर्पज़ है। नहीं बुलाया चले जाओ। आज भी यही करता हूँ, स्पॉन्टेनियस। अम्मी बोली कहाँ जा रहे हैं, मैं पता नहीं, वो बुलाया है नौफिल भाई आए हैं, उनको पता है, उनके साथ मैंने अपनी ज़िंदगी की हर चीज़ शेयर की हुई है। वहाँ जाता हूँ तो एक ऑफिस के अंदर जाता हूँ, ऑफिस काशिफ हफीज़ सिद्दीकी का, गुड यार गुड हो गया। वो है मार्केटिंग रिसर्च कंपनी। नौफिल भाई बोलते हैं कि मेरे साथ इस्लामाबाद चलो, तो मैं, मैं जॉब देता हूँ I P S में, और वहाँ पे कर लेंगे, रिहाइश वाइश भी हो जाएगा। मैं कहता हूँ मैं जा नहीं सकता। क्यों? अम्मी की याद आएगी। मैं हाँ ज़ाहिर बात है कि वो वालिद साहब है नहीं, मैं सबसे बड़ा हूँ तो मैं जा नहीं सकता। अच्छा चलो ठीक है। तो वो काशिफ हफीज़ सिद्दीकी है ना, उनके मार्केटिंग रिसर्च कंपनी, उनके सर्वे के फॉर्म्स होते हैं, तो इत्तेफाक से आ, वो उनका कोई टीन पे सर्वे चल रहा होता है, उन दौरान वो सर्वे करवा रहे होते हैं टीन पे नौजवानों के लिए। वो मुझे एक फॉर्म पकड़ाते हैं और बोलते हैं इसको भर दो। तो फॉर्म लेके जाता हूँ, कॉन्फ्रेंस रूम में बैठा हूँ, बातचीत हो गई थोड़ी सी, हाई हेलो हो गई। अब मैं वो फॉर्म भर रहा हूँ। फॉर्म भरते भरते मैंने बोला यार ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है यार, ये ये क्या है, ये तो नहीं है बिल्कुल, हमें तो पता ही नहीं सर्वे फॉर्म क्या होता है, ये तो पाकिस्तान में भी होता है, हमने तो आज तक ऑनलाइन वाले देखे हैं। वो भर के मैं उनको दे के आ जाता हूँ। बड़े इंटरेस्टिंग किस्म का फॉर्म होता है, नमाज कब पढ़ते हैं, क्या करते हैं, ये ऐसे सवालात होते हैं ज़िंदगी के। अब मैं चला गया और मैं अपनी ज़िंदगी की तरफ दोबारा आ चुका हूँ, वही जॉब कर रहा हूँ, भाई सही है। काशिफ हफीज़ सिद्दीकी का तीन दिन के बाद कॉल आती है, उसामा बेटा क्या कर रहे हो आजकल? मैंने कहा कुछ नहीं, फारिग हूँ। जॉब करोगे? हाँ क्यों नहीं। अच्छा तुम एक काम करो, आ, मेरे ऑफिस आ जाओ और हबीब शाह से मिल लो। ठीक है भाई, मैं बता रहा हूँ आपको मार्केटिंग रिसर्च कंपनी में मैं जॉब करने जा रहा हूँ, मुझे नहीं पता क्या काम है क्या नहीं करना, आ, कुछ भी नहीं पता। मैं चला गया, इंटरव्यू इंटरव्यू होता है, वो मुझे बिठा देते हैं। अब जिस सुपरवाइज़र के हवाले करते हैं वो सुपरवाइज़र जो भाई हैं वो आ, मुझे फॉर्म्स देते हैं और बोलते हैं इस पर नंबरिंग करो क्योंकि कोडिंग होती है सर्वे फॉर्म के ऊपर बेसिकली एंट्री से पहले।
हम्म।
दो दिन तक वो कर रहा होता हूँ सीईओ साहब कमरे में आते हैं बोले इसको इस किस काम पे लगा दिया बेटा ये कंप्यूटर का एक्सपर्ट है तुम इसको कंप्यूटर पे बैठाओ। तो मुझसे पूछते कंप्यूटर आता है? मैंने कहा हाँ। वो मुझे बता रहा है मैं डेटा एंट्री क्योंकि अब मेरी तो कैशियर वाली स्पीड है अब मैं नाइन टू फाइव जॉब कर रहा हूँ सैलरी भी सही है और मैं डेटा एंट्री ठका ठक करे जा रहा हूँ। इतनी देर में वो जो सुपरवाइजर होता है अम्माद वो पावर पॉइंट पे क्लाइंट के लिए प्रेजेंटेशन बना रहा होता है। मैं प्रेजेंटेशन देखता हूँ मैं कहता हूँ यार इसका डिज़ाइन चेंज कर दें। बोलता है तुझे आता है? अच्छा वो टेम्पलेट पे बना रहा होता है जो काशिफ हफीज सिद्दीकी खुद बनाते थे। मैंने हाँ। अब हमने पावर पॉइंट पे डिज़ाइनिंग शुरू कर दी ना अजीब और तरीक तरीके से डेटा को प्रेजेंट कर रहे हैं क्या क्या मैं मैं अपनी क्रिएटिविटी फुल लगा रहा हूँ। जब वो प्रेजेंटेशन लेके पहुँचता है तो सीईओ साहब काशिफ भाई पूछते हैं ये किसने बनाया? बोले उसामा ने। उसको अंदर बुलाओ। अब काशिफ भाई जो करेक्टर है मेरी ज़िंदगी के अंदर ये एक और मेंटोर आ गए। ये रोज़ाना मुझे एक घंटा आधा घंटा सबको लेके बैठते थे कोई इनको इनके होता है ना बॉस और एम्प्लॉय का रिलेशन होता है तो वो यार ये काशिफ भाई मंजन बेचते नहीं भाई वो उन्होंने ज़िंदगी की ऐसी ऐसी चीज़ें सिखाना शुरू करी अब मैं उनको गौर से सुन रहा हूँ समझ रहा हूँ। अच्छा उनका घर मेरे घर के करीब तो उनको मैं बाइक में डिसलेक्सिया की वजह से ड्राइव और राइड नहीं कर सकता। तो काशिफ भाई जो हैं अब वो सिखाए जा रहे हैं मार्केटिंग का, मार्केटिंग रिसर्च कंपनी का, सारे डेटा, सारी टर्मिनोलॉजीज अब मैं सीखे जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे तो अब सीखना है, मेरे अंदर सीखने की एक समझे कि स्पार्क है, मैं मुझे मुझे और क्या चाहिए? उनके साथ मुझे घर पे भी वो ड्रॉप करते थे, घर पे ड्रॉप करते करते चौरंगी के पास, अजीजाबाद चौरंगी के पास वो अपने घर दस्तगीर जाते थे। तो वो पूरा उनके साथ ना जो टाइम गुजरता था वो बड़ा ज़बरदस्त गुजरता था। जो काशिफ अली सिद्दीकी जमात इस्लामी के रुकन है, मुझे ये पता था तो अक्सर होता क्या था कि हम स्टॉप करते थे इदारा नूरुल हक और फिर वहाँ से हम <clears throat> घर की तरफ़ जाते थे।
हम्म।
तो अब मैं उनके साथ आना जाना, उन्होंने बोला अच्छा फिर उनको ड्यूटी मिल जाती है, सोशल मीडिया का हेड बन जाते हैं, मैं इसको ज़्यादा प्रोलॉन्ग नहीं करूँगा, जल्दी निकालूंगा।
जी जी।
फिर होता ये है कि मैं उनके साथ एड कर रहा होता हूँ। 2013 में मैं लाहौर के अंदर होता हूँ, उनके जलसे के अंदर, वहाँ पे मैं इनका ट्विटर का पहला ट्रेंड मैं बनवाता हूँ, ट्विटर का पहला ट्रेंड जब ये आना चाह रहे होते हैं। फिर इधर आते हैं, इलेक्शन सिलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के बाद मैं अपनी ये वाले लाइफ का पार्ट बड़े फॉरवर्ड फास्ट फॉरवर्ड स्किप कर रहा हूँ क्योंकि इसमें बड़े मसाइल हैं। <laughs> तो वहाँ पे होता ये है कि वोट देने जाते हैं और वोट हमें पता है किस तरह कराची में डलता है। आता हूँ गुस्से से बड़ा गम में भरा हुआ, एक Facebook पे इवेंट बनाता हूँ री इलेक्शन इन कराची, और वो इवेंट टेन थाउजेंड गोइंग हो जाता है। आपको पता है इवेंट पहले इस तरह काम करते थे तो दस हजार लोग तैयार होते हैं कि बताओ कहाँ पे आना है एहतजाज के लिए।
जी जी।
मैं डर जाता हूँ क्योंकि मैं रहता भी उधर ही हूँ अजीजाबाद में, थोड़ा सा अंदर खौफ आता है, फिर एक राब्ता होता है और वो वो वाला जो इवेंट है वो धरने की शक्ल में शारा फैसल पे होता है।
ठीक हो गया। तो एक पॉलिटिकल लाइफ मैंने बड़ी गुजारी है, पॉलिटिकल, रिलीजियस, तो मैं ये पूरा पार्ट स्किप कर देता हूँ क्योंकि मैं ये वाली ज़िंदगी नहीं बताना चाहता, लेकिन आपको आइडिया है।
हम्म जी जी।
मेरा मसला ये है कि मैं लीडर, मैं जहाँ पे भी गया हूँ, मैं कहता हूँ सिर्फ नून लीग और मौलाना फजलुर रहमान को छोड़कर मैं टॉप लीडरशिप तक मैं पहुँचा हूँ विद इन डेज, वीक्स या मंथ्स, ठीक है। तो उस लेवल का एक नेटवर्किंग की इतनी पावर है मेरे अंदर। तो मैं काशिफ हफीज सिद्दीकी के पास एक दिन बैठा हुआ हूँ। अच्छा, मेरे अंदर नेटवर्किंग की बहुत खतरनाक पावर है, मुझे पता नहीं, मैं अवेयर नहीं हूँ। मैं काशिफ हफीज सिद्दीकी के पास बैठा हुआ हूँ तो मुझे एक और करेक्टर जिंदगी में सोशल मीडिया पे नजर आता है, रिहान अल्लाह वाला, पता नहीं आप जानते नहीं जानते।
जी जी मैंने नाम सुना।
तो काशिफ हफीज मेरे मेंटोर हैं, ठीक है, वो मुझे सिखा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें सिखा रहे हैं, बेतहाशा चीज़ें सिखाई उन्होंने। अब आते हैं ज़िंदगी के अंदर रिहान अल्लाह वाला वो कर रहे होते हैं बातें शातें, मैं उन, वो मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स पूछ रहे होते हैं कंप्यूटर के, और मैं उनको प्रॉब्लम सॉल्व करके दे रहा होता हूँ। तो एक दिन उनकी कोई बेटी बेटी पैदा होती है यूएस के अंदर, और वहाँ पे हॉस्पिटल के अंदर ना वीडियो शीडियो बनती है, आ, एक मेमोरी मेमोरी किस्म की वीडियो बनती है, तो वो डाउनलोड उनको करना नहीं आ रही होती। हाँ, मैं तो उनको लिबरल समझता हूँ जो भी है। तो वो पूछते हैं कि यार मुझे कोई डाउनलोड करके दे देगा, वो लिंक शेयर कर, वो एक एग्जाम्पल लिंक शेयर करते हैं, और मैं उनको एग्जाम्पल, मुझे नहीं पता वो क्यों पूछ रहे हैं, उस एग्जाम्पल लिंक से वीडियो डाउनलोड करके उनको सेंड करता हूँ, तो वो मुझे दूसरा लिंक भेजते हैं, अपना प्राइवेट लिंक जो उनका उन जिसमें उनकी वाइफ और उनकी बेटी शेटी होती है, मैं वो डाउनलोड करके भेज देता हूँ। तो वो बड़े इंप्रेस होते हैं, वो मुझे जॉब की ऑफर करते हैं। मैं काशिफ भाई के पास जॉब कर रहा हूँ, मेरे मेंटोर हैं, सिखा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या बहुत कुछ सिखाया है उन्होंने। उनका तो एक कॉल है कि शरीफ आदमी अपनी बीवी से डरता है, वो शादी के बाद समझ आया। तो आ, अब रिहान भाई जो हैं वो मुझे जॉब की ऑफ़र कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं यार अभी नहीं, एक ऑफ़र आई, दो ऑफ़र आती हैं, नहीं मना कर देता हूँ। अब इतने में क्या होता है, काशिफ भाई की कंपनी के अंदर यूनाइटेड नेशंस का एक प्रोजेक्ट आता है, U N C H R का, और वो मैं किसी को जो रिसर्च एग्जीक्यूटिव होते हैं उनके साथ मैं एज अ असिस्टेंट लगा हुआ होता हूँ, और वो रिसर्च रिसर्च एग्जीक्यूटिव वो काम छोड़ के भाग जाते हैं। तो वो पूरा प्रोजेक्ट यूनाइटेड नेशन का जो आईपीएस के साथ कर रहे होते हैं, वो क्योंकि मैं वर्किंग में साथ होता हूँ, वो मेरे ऊपर आता है, तो काशिफ भाई की मदद से वो प्रोजेक्ट मैं क्लियर करता हूँ। रोहिंग्या और बंगालियों के ऊपर इधर रिसर्च चल रही थी एक बहुत बड़ी, तो वो मैं क्लियर करता हूँ। और उसके बाद तो आपको पता है यूनाइटेड नेशंस का आपने प्रोजेक्ट भुगता लिया, जापान जैपनीज वैपनीज आए हुए होते हैं, तो एक बड़ा स्टेटस मिल जाता है ना। तो काशिफ भाई एक दिन मुझे बुलाते हैं और कहते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी बता रहा हूँ, यार बेटा तुम एक काम करो, तुम इस साल दे दो इंटर के पेपर। उस वक्त इंटर दोनों साथ हो जाते थे, तो तुम इंटर के पेपर दे दो और उसके बाद तुम यूनाइट यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लो, सारा खर्चा कंपनी उठाएगी और तुम बीए कर लो।
कितनी अच्छी ऑफ़र है, वो पढ़ा रहे हैं, वो कर रहे हैं। मैं उस पर सोचता हूँ कि यार दस महीने मुझे काशिफ भाई की कंपनी में भी दस महीने हुए मैं यार दस महीने दस महीने में मैं अगर इस लेवल पे पहुंचा हुआ हूँ और मैं अभी तीन साल पढ़ाई में ज़ाया कर दूँ दोबारा, फ़ायदा, मेरी सैलरी भी अच्छी है। मैं एक दिन जाता हूँ काशिफ भाई के बाद दो तीन दिन सोच विचार करके और काशिफ भाई को बोलता हूँ कि अच्छा अब मैं अब मैं अपनी फ्रीलांसिंग वाली फील्ड में दोबारा आ चुका हूँ ना, जो मैंने 2007 में एडसेंस से जो किया था, क्योंकि मेरे पास वो एक्सपीरियंस भी था, तो मुझे एक कंपनी मिलती है उनकी, मैं मार्केट सऊदी की कंपनी होती है, ऑर्गेनाइजेशन होती है, और उनकी मार्केटिंग में वो मुझे कहते हैं कि तुम घर पे बैठो, हम तुम्हें पैंतीस हज़ार रुपये देंगे, ठीक है।
जी जी।
तो यहाँ पे भी मेरी सैलरी पैंतीस हज़ार रुपये होती है। तो मैं काशिफ, अब मेरे पास ऑप्शन आ गया तो मैं जंप करता हूँ, मैं काशिफ भाई के पास जाता हूँ, मैं काशिफ भाई मैं जा रहा हूँ। बोले कहाँ जा रहे हो, छुट्टियों पे कहाँ जा रहे हो? मैंने नहीं यार वो जॉब छोड़। क्यों? मैंने बस काशिफ भाई बोर हो गया हूँ, और वाकई मैं बोर हो गया, अब नहीं सीखना, डेटा से इश्क खत्म हो गया, डेटा पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के अब ना इश्क खत्म हो गया। तो ठीक है, ओके कूल है, घर पे आता हूँ, वही पता है जॉब छोड़ दी, <laughs> कोई है ही नहीं करता मेरे घर पे। मेरे मामले में तो अब बेगम को भी पता चल गया वो है नहीं करती <laughs> किसी ने है नहीं किया। अब मैं आ जाता हूँ और मैं घर पे, मैं क्या करोगे, बस घर पे बैठ के काम करूंगा, और जाहिर बात है कि वो मेरा पूरा एक एक्सपेंस बच रहा है, अच्छा खासा एक्सपेंस बच रहा है मेरा, मैं जाने का आने का किराया नहीं लग रहा मुझे, खाना पीना घर पे हो जाता है, पता नहीं चलता। अब वर्क फ्रॉम होम शुरू हो गया है मेरा, अच्छा खासा काम कर रहा हूँ, रातों को जाग रहा हूँ, फुल मतलब ज़िंदगी सुकून में जा रही है। तो इतनी दिन में ना ये फिर रेहान भाई मुझे एक रात, एक बार रात के चार बजे उनसे बातचीत चल रही है और बड़े इंस्पायर्ड हैं, तो वो कहते हैं कि मैं नहीं, इससे पहले ना रेहान, रेहान भाई से मुलाकात होती है तो मुझे बुलाते हैं, और मेरी ज़िंदगी का ये, ये भी बड़ा एक सीख थी पहले दिन, तो मुझे बुलाते हैं और मैं उनसे मिलने जाता हूँ, मुलाकात होती है, वो बैठते हैं और वो अपनी एक्सरसाइज शुरू करते हैं। वो कहते हैं कि अच्छा ये बताओ तुम्हें ज़िंदगी में क्या चाहिए? मैंने कहा बहुत सारा पैसा, जो एक रैंडम जवाब है हर किसी का। अच्छा कितना चाहिए? मैंने कहा पाँच करोड़ रुपए, ठीक है, यही यही फिगर आया जहन में। अच्छा क्या करोगे पाँच करोड़ रुपए का? मैंने कहा गाड़ी लूंगा, घर लूंगा, अम्मी के साथ हज करूंगा, बस बाकी पैसा ये है लग्जरियस लाइफ गुजारूंगा, आहिस्ता आहिस्ता स्पेंड करूंगा मैं सारी जिंदगी। पाँच करोड़ रुपए बहुत थे मेरे लिए उस वक्त, दिमाग में इससे ज्यादा की सोच ही नहीं थी। तो मुझे जवाब देते हैं नहीं तुम्हें नहीं मिलेंगे। मतलब क्यों? तुम्हारी औकात नहीं। <laughs> मैं बहुत खतरनाक किस्म का ऑफेंड हो गया मैं, क्या बात कर रहे हैं यार, ये जलील करने के लिए बुलाया है क्या? बोले फिर थोड़ी देर मैंने कहा हैं, चुप बैठ गया मैं, हट गई मेरी और क्या, <laughs> मेरा औकात नहीं है। फिर पूछते हैं कि तुम्हारे पास घर है? मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह अपना घर है, गाड़ी है। मैंने कहा हाँ।
तो बेटा पैसा चाहिए क्यों? तो मैंने कहा ये चीज़ें और थोड़ा मजीद करना है। बोले नहीं। फिर उन्होंने समझाई मुझे ये ज़िंदगी की कि तुम अल्लाह से मांगो, अल्लाह के ख़जाने में कोई कमी तो नहीं है ना। मैंने कहा बेशक, तो तुम अल्लाह से मांगो। मैंने कहा ठीक है, सब मैं तो मांगता हूँ। बोले नहीं, अल्लाह से मांगो तुम्हारी ज़रूरत, तुम्हारी ज़रूरत ही नहीं है एक चीज़ तो अल्लाह क्यों देगा, वो तो हर कोई मांग रहा होता है। तो ज़रूरत पैदा करो, पैसा हमेशा बाय प्रोडक्ट होती है किसी चीज़ को हासिल करने के लिए। फिर वो कॉन्सेप्ट मुझे समझ आया कि यार हाँ, अगर मैं आ, कोई ज़रूरत होती मेरी और मैं वो ज़रूरत मांगता और वो मेरी ज़रूरत मेरा ईमान है मेरा पूरा हो जाता, ये चीज़ समझ आई कि यार आपको। और फिर इसके ऊपर अब अब तो मेरा बड़ा ही कॉन्सेप्ट चेंज हो गया इस चीज़ पे मेरा फर्म बिलीव है और लॉ ऑफ अट्रैक्शन भी इसी तरह काम चलता है, वो फिर कहीं और निकल जाएंगे। लेकिन एक चीज़ समझ आ गई। फिर एक दिन रात के चार बजे मैं बैठा था, उन्हीं का काम कर रहा था, तो रिहान भाई मुझे कहते हैं कि तुम मेरे पास जॉब कर लो, मेरे पर्सनल असिस्टेंट बन जाओ। और ये जो था ये मेरे लिए बड़ी एक्सेप्टेबल पोजीशन थी कि मुझे उनसे डायरेक्ट कुछ सीखने को मिलेगा। अब मैं चला गया, मेरी जॉब ये होती थी कि वो रहते पाकिस्तान से बाहर थे, इस बार बड़ा रुक गए अंदर। अब उनके साथ भी देखें मेंटोर हैं, बहुत कुछ सिखाया, लेकिन मेरी आइडियोलॉजिकली हर किसी से इख्तलाफ रहे। जैसे जैसे मैं डेवलप होता गया ना तो मुझे कुछ नज़रियात पसंद नहीं आए, जिनकी वजह से मैं फिर अपने नज़रिए डेवलप करने लग गया। तो सिखाया बहुत कुछ है लोगों ने। तो फिर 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 मेरे मेंटोर बने रिहान अल्लाह वाला, और इन्होंने मेरे अंदर नेटवर्किंग की जो अवेयरनेस है, जो मैं करता था नेटवर्किंग जिस तरह मैं बनाता था, उसको इन्होंने अवेयर करके बोल दिया। आपको पता है कि बिटकॉइन डॉट कॉम के जो फाउंडर हैं रॉजर वर, वो दोस्त है मेरे, ठीक है, मेरी मेरे साथ मैंने उनके साथ एक वीडियो भी की हुई है कि मैं पाकिस्तानियों को समझा सकूं कि ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी किस तरह काम करती है। या मार्क जुकरबर्ग के साथ मेरे दो म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं। तो उससे पहले नेटवर्किंग बहुत आती थी, मतलब मैं कह रहा हूँ कि मेरे इस वक्त मोबाइल के अंदर तेईस हज़ार नंबर हैं, शायद ही कोई ऐसा M N A M P हो जिसका नंबर ना हो, सदर पाकिस्तान का नंबर भी है मेरे पास।
अच्छा।
तो ये नेटवर्किंग के तहत ये हुआ है। अच्छा, पता तो था नेटवर्क बनाने में अच्छा था, क्योंकि मैं हर किसी से क्लास से मिलता था, खलूस से मिलता था, मैं उनकी उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करता था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मैं आ, मेरे अंदर ये कैपेबिलिटी है, मैं अवेयर नहीं था। तो अवेयर किसने किया? रेहान अल्लाह वाला ने। और वो नेटवर्क का मास्टर बंदा है। अगर किसी को कुछ भी नहीं, कारोबार भी नहीं आता, मैं कहता हूँ <laughs> ठीक है, उनको कारोबार नहीं आता, लेकिन उनको जो नेटवर्क बनाने आता है ना, वो क्लास है, क्लास। उनसे आप अगर किसी को कुछ सीखना है तो उनसे नेटवर्किंग सीखे और कुछ ना सीखे। तो फिर उनके साथ एक ज़िंदगी गुजरी और वहाँ पे जो एक्सपोजर मिला, मतलब ये था कि मैं वर्चुअली तौर पर उनके साथ अमेरिका ढूंढ घूमता था। मुझे ये पता है कि टेक्सास की कौन सी सड़क जो है आ, या न्यू पैलेस्टाइन जो सिटी है वहाँ पे कौन सी सड़कें ख़राब हैं, वहाँ पे किसका कितना टूल टैक्स है, किस होटल के कितने रेंट हैं, पार्किंग स्पेस कहाँ पे है, ये सारी चीज़ें ये सारी चीज़ें जो थी वो रिहान की तरफ से मुझे मिली। तो मैं वर्चुअली तौर पर उनके साथ घूमता था, उनके कार्ड्स वगैरह मेरे पास होते थे, वो कहते बेटा मुझे ये कर दो। मतलब मैं आपको एक मिसाल दूं कि मैंने उनके साथ क्या किया हुआ है, तो आप पूरी कहानी समझ जाएंगे।
हम्म, हम्म।
एक दिन वो गुजरते हैं एक सड़क से, मुझे एक पिक्चर भेजते हैं व्हाट्सएप पे और कहते हैं कि यहाँ पे उनकी है ना कंपनी है D I D X dot net, जो लीडिंग कंपनी है वॉइस ओवर I P की पूरी दुनिया के अंदर, ठीक है। उसका सपोर्ट सेंटर पाकिस्तान में है, लेकिन वो दुनिया की टॉप थ्री या टॉप फोर पोजीशन पे आती है VoIP company, voice over I P जो नंबर्स आपको दे रहे होते हैं ना। तो वो मुझे एक बोर्ड देते हैं पिक्चर खींच के कि यहाँ पे ना मेरी कंपनी का बोर्ड लगा होना चाहिए। तो वो उस नंबर, मुझे एक अमेरिका का नंबर दिया हुआ है उन्होंने, क्योंकि वाइप कंपनी है, मैं यूएस से नंबर से कॉल करता हूँ और कॉल करके मैं वहाँ पे मामलात तय करता हूँ कि भाई कितने पैसे लगेंगे, क्या है क्या नहीं है, उनको बताता हूँ, वो अप्रूवल देते हैं। मैं डिज़ाइनर को वो साइज़ भेजता हूँ जो मुझे कंपनी की तरफ से, यूएस की कंपनी की तरफ से साइज़ मिला हुआ है, डिज़ाइनर को वो साइज़ भेजता हूँ। डिज़ाइनर डिज़ाइन करता है, डिज़ाइन बनाता है, वो डिज़ाइन मैं उनसे अप्रूव करवाता हूँ, मैं उस कंपनी को ईमेल करता हूँ। अगले दिन जब वो सड़क से गुजर रहे होते हैं तो उस टू लेट के पोस्टर के बिलबोर्ड के ऊपर उनकी कंपनी की एडवर्टाइजमेंट लगी हुई होती है जो मैंने लगवाई है। तो इस किस्म की वर्चुअल असिस्टेंस, इस किस्म का वर्चुअल असिस्टेंट बनना उन्होंने इनेबल किया मेरे अंदर। मतलब रिमोटली मैं काम कर रहा हूँ, मैं मुझे पता है अब मैं कुछ भी कर सकता हूँ। मैं रैंडमली, फिर मैंने अपनी, मुझे पता चला ना कि गोरों से बात करनी है। देखें मैं आपको एक राज की बात बताता हूँ, जो गोरा होगा ना, अगर आप वो कस्टमर केयर में वो बावले होते हैं, मतलब वो छोड़ते नहीं। आज तक मुझे ईमेल्स आ रही होती है ना मेरे नाम से, मुझे नाम से कॉल्स आ रही होती हैं, हाँ आप, आपने हमारे साथ ये काम किया था, उसके बाद काम ही नहीं किया, आज तक आ रही होती हैं। तो आ, मैंने फिर एक चीज़ सीखी ना, मैंने खुद डेवलप किया अपना स्किल कि यार मेरी इंग्लिश जो है वो फ्लुएंट नहीं है, मैं फ्लुएंटली नहीं बोल पा रहा, मैं क्या करूं। तो जब मैं गोरों को कॉल करता था ना, वो कस्टमर केयर में उनकी वो होती थी टॉप, अब वो किसी कस्टमर को छोड़ते नहीं थे, वो मेरी बात बड़ी ध्यान से सुनते थे, हैं what what you saying, what are you saying, what are you saying, और मैं मैं बार बार वो अल्फाज दोहरा दोहरा कर वो सही करने की कोशिश करता था। तो मैंने कहा यार ये सही हो रहा है, क्योंकि वो गाली दे के फोन बंद नहीं करेंगे, लेकिन <laughs> वो मुझे मेरी इंग्लिश को सही कर रहे हैं, क्योंकि नेट, नेटिव जो होते हैं आप ने, अच्छा मेरा मसला ये है कि डिसलेक्सिक हूँ तो प्रोनाउंसिएशन भी आगे पीछे होती है, लेकिन वहाँ उनके साथ मुझे पता चला कि डब्ल्यू किस तरह बोलना है, कौन सी अल्फाज किस तरह बोलना है।
<laughs> जी।
तो वो एक बहुत ही वास्ट एक्सपीरियंस था रिहान भाई के साथ, बहुत ही वास्ट। और उनसे मैंने जो सीखा है, जो गुण लिया है उनसे, उन मेंटोर से, वो मैंने वो लिया। इसके बाद फिर मेरी ज़िंदगी में एक आते हैं फिजिसिस्ट, फिजिक्स के प्रोफेसर हैं नसीम कासमी साहब, और वो बड़े ही मज़े के, मज़ेदार किस्म के कैरेक्टर हैं। अब देखते हैं मेरी वीडियो फिजिक्स से जो इन्फ्लुएंस्ड होती हैं वो उन्हीं की वजह से होती हैं।
जी।
तो बस फिर स्पिरिचुअली तौर पे भी बहुत सारे मेंटोर मिले। ज़ाहिर बात है कि उनके नाम नहीं लूँगा मैं। आ, वो जब कोई पहचानेगा भी नहीं लेकिन ट्रैवल किया और अब आपकी ज़िंदगी अब है ना आप फ्रीलांसिंग कर रहे हैं आपकी ज़िंदगी है आपका लैपटॉप है आप कहीं भी बैठ के कर रहे हैं क्लाइंट बनते हैं नेटवर्क की बेस पर। मैंने कभी फाइवर यूज़ नहीं किया मैंने कभी फ्रीलांसर डॉट कॉम यूज़ नहीं की क्योंकि मैं अपने Facebook के नेटवर्क से इतना स्ट्रांग हो गया था कि सारे काम शाम आपको मिल जाते थे। उसके बाद तो फिर पता है जुनेद भाई के साथ दोस्ती हुई फिर एक दिन हम किसी लियारी के रोबोटिक्स लैब के प्रोजेक्ट जो तातुल का शिकार हो गया वहाँ जा रहे थे तो वापसी में उन्होंने कहा कि आओ मेरे साथ पॉडकास्ट कर लो तुम ये बातें जो हम कर हम ये इंटेलेक्चुअली हम बातें करते थे ना अक्सर उनके साथ बैठ के तो वो हर वक्त ये बोलते थे यार यहाँ पे एक कैमरा या माइक लगा हुआ होता ना तो मज़ा आ जाता। तो वो are we alone का पहला ऐसे ही हुआ मैं वापसी में था उन्होंने कहा कि बैठ जाओ करते हैं यार आज करते हैं तो मैंने कहा चलो।
जी जी
तो हम बैठ गए <laughs> और बस वो हो गई। उसके बाद से ज़िंदगी ये है कि गुजर रही है दो बच्चे हैं माशाल्लाह मेरे।
उसामा अब बस चंद हम ना आपके आइडियाज़ की तरफ़ आते हैं। मैं चाहता हूँ मुख्तसरन हम उन्हें टच कर सकें। उसामा खुदा से किस तरह का रिश्ता है आपका अगर आप बताना चाहें तो?